तो hello everyone, welcome back to the channel Web4Click. और आज हम बात करने वाले हैं voice recording के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब भी हम कोई cartoon बना रहे हों या कोई सीजीआई और वीएफएक्स बना रहे हों या कोई भी नॉर्मल फिल्म बना रहे हों, तो इनमें से कोई भी वीडियो तभी वायरल हो सकती है जब वो आपको सीधे दिल से कनेक्ट करे, यानी कि उसमें फील पैदा हो। और ये जो फीलिंग्स हैं वो हमारी कनेक्ट होती हैं ऑडियो से। तो ऑडियो अगर आपकी परफेक्ट है ओनली तभी आपकी वीडियो भी परफेक्ट हो सकती है, क्योंकि आपने एक कहावत तो सुनी होगी, जो दिखता है वो बिकता है। तो अगर आपके वीडियो की क्वालिटी अच्छी है और उसके साथ-साथ ऑडियो की क्वालिटी भी नेक्स्ट लेवल है, तभी आपकी वीडियो वायरल हो सकती है। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरीके से हम किसी भी वॉइस में एक फील पैदा करते हैं। Voice recording और एडिटिंग के लिए हम यहाँ पे तीन सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल करने वाले हैं, Audacity, Clownfish और Adobe Audition. और इनमें भी जो सबसे महाराजा सॉफ्टवेयर है वो है हमारा Audacity. तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Audacity से। Audacity को अगर आपको डाउनलोड करना है तो सिंपली गूगल में जाना है और यहाँ सर्च करना है Audacity. सिंपली आपको उसकी वेबसाइट को ओपन करना है और यहाँ पे उसका जो डाउनलोड लिंक है आपको मिल जाएगा। जो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके हिसाब से आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। मेरा यहाँ पे विंडोज है तो मैं डायरेक्टली इस पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे सॉफ्टवेयर बहुत ही छोटा है और आसानी से आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरी डाउनलोडिंग चल चुकी है और कुछ ही देर में ये यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। सिंपली इसकी डाउनलोड लोकेशन पे जाना है और डबल क्लिक करके इसको यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना। कुछ ही सेकंड्स में मेरा ये सॉफ्टवेयर यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। तो जैसे ही आप Audacity को यहाँ पे ओपन करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आएगा। यहाँ सबसे ऊपर की तरफ आपको एक रेड कलर का बटन दिखाई देगा, यही हमारा रिकॉर्डिंग का बटन है। जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूंगा मेरी यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल प्लेन लाइन आ रही है। इसका मतलब मेरी जो रिकॉर्डिंग है वो यहाँ पे नहीं हो पा रही है। अगर आपको रिकॉर्डिंग को यहाँ पे रोकना है तो सिंपली स्पेस का बटन दबाना है। जैसे ही मैं यहाँ पे स्पेस का बटन दबाऊंगा मेरी रिकॉर्डिंग यहाँ पे स्टॉप हो जाएगी। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी रिकॉर्डिंग नहीं हो पा रही है। तो ये प्रॉब्लम कभी भी आपके साथ में आ सकती है, स्पेशली जो नए बंदे हैं उनके साथ ये सबसे ज्यादा आएगी। तो इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे ऑडियो की सेटिंग करनी है। ऑडियो की सेटिंग करने के लिए यहाँ पे सबसे ऊपर की तरफ हमें एक बटन दे रखा है ऑडियो सेटिंग का। जैसे ही मैं इस बटन पे क्लिक करूंगा ऑडियो के सारे ऑप्शन मेरे पास आ जाएंगे। इन सभी को अगर आप एक साथ देखना चाहते हैं तो ऑडियो सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना है। सबसे पहला ऑप्शन हमारा होस्ट का ऑप्शन है, ये आपको बाय डिफॉल्ट रखना है। इसमें विंडोज के लिए एम एम ई यहाँ पे सेलेक्ट रखना है। दूसरा हमारा जो ऑप्शन है, जो भी हम रिकॉर्ड करते हैं वो हमें यहाँ पे प्ले करके सुनाई देता है, तो इसको हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले हमारा रिकॉर्डिंग वाला जो ऑप्शन है इसको देख लेते हैं।
रिकॉर्डिंग डिवाइस में हमारा सबसे पहला जो माइक है वो हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है। इसमें मुझे ऑलरेडी पता है कि मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा हूँ यूएसबी माइक, तो ये जो मेरा माइक है ये मेरा यहाँ पे काम करेगा। लेकिन अगर आपको नहीं पता है इसमें से कौन सा काम करेगा तो आप वन बाय वन इसको चेक करके यहाँ पे देख सकते हैं। फिलहाल मेरा जो यहाँ पे माइक्रोफोन है इसको मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं इसको ओके कर दूंगा। जो भी चीज़ आपने यहाँ पे रिकॉर्ड की है अगर आपको पूरा सेलेक्ट करना है तो यहाँ नीचे की तरफ आपको सेलेक्ट का बटन दे रखा है, इस पर आपको क्लिक करना है और पूरा यहाँ पे ये सेलेक्ट हो जाएगा। इसको डिलीट करना है तो डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दे रखे हैं। कंट्रोल के बटन दबा सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली इसको यहाँ पे डिलीट के लिए डिलीट वाला बटन दबा सकते हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा इसको और डिलीट का बटन दबा दूंगा तो मेरी यहाँ पे रिकॉर्डिंग डिलीट हो जाएगी। अब चलिए अपनी ऑडियो को मैं यहाँ चेक कर लेता हूँ। दोबारा से मैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग पे क्लिक करूंगा। हेलो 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 हेलो, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मेरी रिकॉर्डिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है और जो ग्राफ है वो यहाँ पे अच्छी तरीके से मेरा आने लगा है। अगर आपको ये रिकॉर्डिंग स्टॉप करनी है तो ऑलरेडी मैं आपको यहाँ पे बता चुका हूँ, आपको स्पेस का बटन दबाना है और मेरी जो रिकॉर्डिंग है वो यहाँ पे स्टॉप हो जाएगी। टाइमलाइन को अगर आपको बीच में लेके आना है तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। ध्यान रहे आपको बिल्कुल नीचे की तरफ क्लिक करना है, तभी आपका टाइमलाइन यहाँ पे आएगा। ये जो लाइन आपको दिखाई दे रही है यही आपका टाइमलाइन है। अगर आप इसको प्ले करना चाहते हैं तो यहाँ प्ले बटन से प्ले करके देख सकते हैं, यहीं से आपका टाइमलाइन स्टार्ट होगा। अभी आप इसमें देख सकते हैं कि जैसे ही मैं इसको यहाँ पे प्ले कर रहा हूँ कुछ भी चीज़ मुझे यहाँ पे सुनाई नहीं दे रही है। इसके लिए मुझे दोबारा से यहाँ पे ऑडियो सेटिंग्स में जाना है और ऑडियो सेटिंग्स में जाके इस बार मुझे ये जो प्लेबैक डिवाइस है इसको चेक करना है। और यहाँ पे मैं जो इस्तेमाल कर रहा हूँ अपने स्पीकर्स इस्तेमाल कर रहा हूँ। आपके केस में आपको अगर नहीं पता है तो वन बाय वन इसको चेक कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे स्पीकर सेलेक्ट करूंगा और इस तरीके से मेरी जो सेटिंग्स है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगी। यहाँ पे आपको स्पीकर सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको माइक्रोफोन सेलेक्ट करना है और ये वाली जो सेटिंग है इसके बारे में मैं अभी आपको आगे बताऊंगा डिटेल में। ये आपकी बाय डिफॉल्ट रहेगी एम एम ई। इसको मैं यहाँ पे ओके कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे इधर की साइड में अगर इसको प्ले करके देखूंगा, अगर मैं डायरेक्टली इसको क्लिक करके प्ले कराना चाहता हूँ तो यहाँ ऊपर की तरफ जो टाइमलाइन है यहाँ पे मैं इसको क्लिक करूंगा और मेरा टाइमलाइन ये रिकॉर्डिंग स्टॉप करनी है तो ऑलरेडी मैं आपको यहाँ पे बता चुका हूँ।
अगर आपको
अब मेरी जो ऑडियो है वो परफेक्टली यहाँ पे काम कर रही है। टाइमलाइन को अगर आपको बिल्कुल लास्ट में लेके आना है तो यहाँ पे ये जो बटन दे रखा है इसकी मदद से आप इसको बिल्कुल लास्ट में लेके जा सकते हैं। टाइमलाइन को बिल्कुल स्टार्टिंग में लेके आना है तो इसकी मदद से आप इसको स्टार्टिंग में ले जा सकते हैं। इसका जो शॉर्टकट है स्टार्टिंग में ले जाने का वो है होम का बटन आप दबाएंगे तो भी ये चला जाएगा या फिर इस पर क्लिक करेंगे तो ये बिल्कुल यहाँ पे चला जाएगा। इसी तरीके से ये वाला जो बटन है इससे आप इसको लास्ट में ले जा सकते हैं या फिर एंड वाला जो बटन है ये इसका शॉर्टकट है, एंड बटन से हम इसमें टाइमलाइन को लास्ट में ला सकते हैं। फिलहाल मैं होम बटन से इसको स्टार्टिंग में ले जाता हूँ। कोई भी चीज़ इसमें अगर आपको डिलीट करनी है तो सिंपली उसको सेलेक्ट कर लीजिए और इसमें डिलीट का बटन दबाएंगे तो वो ऑटोमेटिकली यहाँ से डिलीट हो जाएगी। तो जो भी एरिया आपको डिलीट करना है सिंपली उसको सेलेक्ट कीजिए और इस तरीके से आप उसको डिलीट कर सकते हैं।
अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, एक है मेरा पॉज और एक है मेरा स्टॉप। दोनों ही आपके ये रोकने का काम करते हैं हमारे टाइमलाइन को, लेकिन इनमें डिफरेंस क्या है आइए मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं इसको यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ। रिकॉर्डिंग पे जैसे मैं क्लिक करूंगा, हेलो हेलो हेलो, यहाँ पे मेरी आवाज़ रिकॉर्ड होने लगी है। अब यहाँ पे मेरे पास दो ऑप्शन है इसको रोकने के, या तो मैं स्पेस बटन से इसको स्टॉप कर सकता हूँ इस तरीके से, तो ये मेरा यहाँ पे स्टॉप हो जाएगा। अब मैं इसको दोबारा से अगर यहाँ पे प्ले करना चाहता हूँ, यानी कि दोबारा से आगे की साइड में इसको रिकॉर्ड करना चाहता हूँ, तो दोबारा से मैं यहाँ पे रिकॉर्ड वाला बटन दबाऊंगा, हेलो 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 हेलो, तो मेरी आवाज़ यहाँ पे दोबारा से रिकॉर्ड होने लगेगी। दोबारा से मैं इसको यहाँ पे स्टॉप कर देता हूँ। अब स्टॉप में और पॉज में क्या अंतर है ये आप देख लीजिए। सेम काम हमारा ये पॉज भी करेगा, लेकिन इन दोनों में डिफरेंस सिर्फ इतना है, स्टॉप के केस में हमारा जो ऑडियो है वो यहाँ पे ये कट हो जाएगा। अगर मैं इस ऑडियो को आगे की तरफ खींचना चाहता हूँ तो मैं इस ऑडियो को खिसका सकता हूँ बड़े आसानी से। ये जो हैंड का बटन है इसकी मदद से मैं यहाँ पे इस तरीके से इस ऑडियो को मूव कर सकता हूँ। पहले मेरे पास में ये हैंड का बटन नहीं आता था ओल्ड वर्जन में। यहाँ पे ये जो आपको चार टूल्स दिखाई दे रहे हैं, इसमें आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि ये जो यहाँ पे पहला टूल है वो यहाँ पे सेलेक्टेड होना चाहिए, तभी इसमें चीज़ों को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर पाएंगे। बाय डिफॉल्ट अगर आपका दूसरा कोई टूल्स इसमें सेलेक्ट हो जाएगा तो आपको यहाँ पे दिक्कत आ सकती है। हमेशा इसको फर्स्ट वाले पे क्लिक करके रखना है। इसी में पहले हमें एक टूल दे रखा था जिसमें हैंड की मदद से हम इसको पकड़ सकते थे। फिलहाल वो टूल यहाँ से अपडेट कर दिया गया है और हमें डायरेक्टली इसमें हैंड का ऑप्शन दे रखा है जिससे हम अपनी चीज़ को यहाँ पे आगे पीछे कर सकते हैं। तो स्टॉप के केस में हमारा यहाँ पे ये इस तरीके से कट हो जाएगा। अगर हम पॉज के केस में रोकेंगे तो ये बिल्कुल इससे इसी में आगे की तरफ वो बढ़ा के ले जाएगा। इस पूरे पैनल को अगर मुझे सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट वाले बटन पर क्लिक करूंगा और डिलीट का बटन दबाऊंगा तो ये पूरा यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। अब चलिए जल्दी से इसमें लेआउट का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कर लेते हैं। इसमें जितने भी आपको ऊपर की साइड में टूल्स दे रखे हैं, इसमें हर एक टूल्स में आपको एक छोटा सा यहाँ पे वाइट कलर की लाइंस दिखाई देंगी। ये जो हमारी लाइंस हैं इनकी मदद से हम अपने टूल्स को पकड़ के कहीं से कहीं यहाँ पे खींच सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मुझे ये वाला टूल्स यहाँ पे नहीं चाहिए तो मैं इसको ये जो साइड वाली लाइन से इससे पकड़ूंगा और इसको हटा के मैं यहाँ पे लगा सकता हूँ। अगर ये ऑडियो सेटिंग्स मुझे यहाँ से नहीं चाहिए तो इसको हटा के मैं यहाँ पे नीचे की तरफ यहाँ पे शिफ्ट कर सकता हूँ इस तरीके से। अगर मुझे यहाँ पे ये जो ऑप्शन है, ये वाला ऑप्शन, पहले ये वाला जो ऑप्शन था वो डायरेक्टली यहाँ पे स्टार्ट हो जाता था क्लिक करने पे बीच में, लेकिन अब ये इसको अपडेट कर दिया है। अगर आपको ये ऑन करना है तो स्टार्ट मॉनिटरिंग पे क्लिक करना है और जो भी आप बोलेंगे वो यहाँ पे आपका एक ग्राफ बन के आएगा। इसको आप यहाँ पे इस तरीके से निकाल के अलग कर सकते हैं। और ये जो इसमें छोटी-छोटी लाइन साइड में दिख रही हैं, इसकी मदद से अगर आप चाहते हैं इसको वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली यहाँ पे मैनेज करना तो इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं। केवल ये जो लाइंस हैं इनकी मदद से ही ये आप इसको इस तरीके से इधर-उधर ले जा सकते हैं। तो फिलहाल आप कोई भी टूल यहाँ पे इस तरीके से हटा के कहीं पे भी लगा सकते हैं। और बाई चांस अगर आपका गड़बड़ हो जाता है या कहीं पे ये टूल्स हट जाते हैं, उनको अगर आपको दोबारा से रीसेट करना है तो यहाँ पे आपको जाना है।
टूल्स में और यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट कॉन्फ़िगरेशन। जैसे ही मैं यहाँ पे इसको क्लिक करूँगा रीसेट कॉन्फ़िगरेशन पे, ये सारे के सारे हमारे यहाँ पे ऑटोमेटिकली रीसेट हो जाएंगे। तो ये था हमारा स्टार्टिंग का छोटा सा इंट्रोडक्शन। अब चलिए इसमें कुछ अलग-अलग टाइप की आवाज़ रिकॉर्ड करके देखेंगे और उस आवाज़ को किस तरीके से हम चेंज कर सकते हैं, ये चीज़ें हम यहाँ पे डिटेल में समझेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि voice recording अलग-अलग चीज़ों के लिए अलग-अलग हिसाब से होती है और इसी के लिए voice recording को मैंने दो कैटेगरी में डिवाइड किया है। सबसे पहला आता है हमारा single human recording. Single human recording में आपकी वो वीडियो आती है जिसमें पूरी वीडियो में एक सिंगल आदमी ही अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करता है। जैसे कि कोई स्टोरी टेलिंग cartoon हो गई, या फिर कोई एक्सप्लेनेशन वीडियो हो गई, या फिर आपकी खुद की वॉइस हो गई जिसमें आप किसी चीज़ को बताने के लिए अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करते हैं। दूसरी कैटेगरी हमारी आती है multi character voice recording. Multi character voice recording उन वीडियो के लिए की जाती है जिसमें हमारे कई सारे कैरेक्टर्स होते हैं। अब एक सिंगल आदमी उसको किस तरीके से अलग-अलग कैरेक्टर्स को एक साथ बोलने वाली जो आवाज़ है उसको किस तरीके से निकालेगा, ये भी हम यहाँ पे डिटेल में जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले पहली कैटेगरी को उठा लेते हैं, सिंगल ह्यूमन रिकॉर्डिंग। तो चलिए पहली कैटेगरी को समझने के लिए यहाँ पे एक स्टोरी टेलिंग छोटी सी वॉइस रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो यहाँ से मैं इस बटन को दबाऊंगा। एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना जानवरों को मार के खाया करता था। सभी जानवर उससे बहुत ज़्यादा डरा करते थे। स्पेस का बटन दबा के मैंने ये स्टोरी यहाँ पे बंद कर दी है। अब मुझे अगर होम पे जाना है, सबसे स्टार्टिंग में जाना है, तो मैं होम का बटन दबाऊंगा और बिल्कुल स्टार्टिंग में आ जाऊंगा, या फिर इस वाले पे क्लिक करके मैं स्टार्टिंग में आ सकता हूँ। सबसे पहले अपने वॉइस की यहाँ पे मैं काट छांट कर लेते हैं। तो यहाँ पे इतने हिस्से को सेलेक्ट करूंगा, मैं यहाँ से डिलीट कर दूंगा इसको। क्लिक करना है यहाँ पे, जहाँ से आपको प्ले करना है यहाँ पे क्लिक करना है इसके बीच में। एक जंगल में एक शेर रहता था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी गैप लग रहा है, तो मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। एक शेर रहता था, एक जंगल में एक शेर रहता था। अब यहाँ पे हल्का सा मैं गैप दे सकता हूँ और इसको यहाँ पे इस तरीके से एक्स्ट्रा वॉइस को हटा सकता हूँ। एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना जानवरों को मार के खाया करता था। हल्का सा ये जो गैप है इसको भी मैं यहाँ से हटा देता हूँ। अब मेरे पास में ये जो है मैंने यहाँ पे इसका काट छांट कर दिया है। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको अपनी जो वॉइस है उसको अच्छी तरीके से काट छांट कर लेनी है। जो ज़्यादा पॉज हैं आपके वो वहाँ पे रिमूव कर देने हैं, डिलीट कर देने हैं। अब इसमें सबसे पहले आपको ध्यान देना है अपने जो भी यहाँ पे इसको रिकॉर्ड कर रहे हैं उसकी क्वालिटी कितनी है, वो यूट्यूब में या कहीं पे भी किस तरीके से परफॉर्म करने वाली है, यानी कि वो सुनने लायक है या नहीं है। इसके लिए हमारे यहाँ पे कुछ नंबर आप देख सकते हैं इधर की साइड में। ये नंबर हमें यहाँ पे बताते हैं कि हमारी जो ऑडियो है वो सही यहाँ पे आ रही है या नहीं आ रही है। इसको अगर आप यहाँ पे खींच के बड़ा करना चाहते हैं तो ये जो इसकी येलो लाइन है इस पे आप लाएंगे और हल्का सा एरो बन जाएगा। इस तरीके से खींच के इसको जितना चाहे उतना आप यहाँ पे बड़ा कर सकते हैं या फिर आपको व्यू में जाना है, ट्रैक में जाना है, हाइट को अगर आपको फिट करना है तो हाइट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे ये यहाँ पे इस तरीके से फिट हो जाएगी। अब इसमें आप देख सकते हैं जो भी हमने यहाँ पे रिकॉर्ड किया है वो ज़ीरो से लेके वन के बीच में लाई कर रहा है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर वन से वॉइस ऊपर चली जाती है, कटने लगती है, तो समझ लीजिए आपकी जो वॉइस है वो यहाँ पे ज़्यादा लाउड हो रही है, यानी कि वो कान में चुभने वाली है। और अगर यहाँ पे ये जो पॉइंट फाइव है इससे ये कम रह जाती है तो इसका मतलब समझ लीजिए कि ये यहाँ पे बहुत स्लो हो रही है, जो सुनने में हमें बहुत ही कम सुनाई देगी। बिल्कुल परफेक्ट ऑडियो जब आएगी, जब वन से लेके फाइव के बिल्कुल बीचों बीच ये यहाँ पे इसके सारे कट्स मौजूद रहें, तब हमारी ये ऑडियो बिल्कुल परफेक्टली यहाँ पे काम करेगी। तो चलिए अब सबसे पहले अपनी ऑडियो की क्वालिटी को सुधारने के लिए हमें यहाँ पे बहुत सारे इफेक्ट्स दे रखे हैं। ये जो इफेक्ट्स का पैनल है, ओल्ड वर्जन में ये सारे इफेक्ट्स यहाँ पे नीचे तक खुले हुए दे रखे थे, लेकिन अब इनको यहाँ पे कैटेगराइज कर दिया गया है न्यू वर्जन में। और ये पूरा का पूरा जो हमारा एरिया है इसको हम कहते हैं यहाँ पे ट्रैक, जिसके अंदर हमारा पूरा ये आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है। ये हमारा एक ट्रैक है। हम अगर चाहें तो यहाँ पे मल्टीपल ट्रैक्स भी यूज कर सकते हैं। अब चलिए अपनी ऑडियो में हल्का सा कुछ इफेक्ट्स यहाँ पे हम इस्तेमाल करके देखेंगे फील लाने के लिए। यहाँ पे अगर मैं इस वॉइस को यहाँ पे सुनता हूँ, एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना जानवरों को मार के खाया करता था। ये हमारी बिल्कुल नॉर्मल आवाज़ है जो बिल्कुल नॉर्मल मुझे सुनाई दे रही है। आप चाहें तो इसको यहाँ पे यूज कर सकते हैं, लेकिन हम इसको थोड़ा सा और अच्छी तरीके से परफेक्ट बनाने की कोशिश करेंगे। इसके लिए हमें यहाँ पे कुछ ऑप्शन दे रखे हैं, जैसे कि इसमें सबसे ऊपर जो है ये हमारा गेन का ऑप्शन है। अगर आप इसको थोड़ा सा लाउड करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, तो हमारा इस जो गेन ऑप्शन है इस पर डबल क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो इसका यहाँ पे ये भरने का आउटपुट बन जाएगा। और इसको अगर आप खींच के यहाँ पे लाना चाहते हैं तो खींच के भी ला सकते हैं। अगर मैं इसको डबल क्लिक करूंगा, इसको जीरो कर दूंगा, तो ये मेरी नॉर्मल आवाज़ पे रहेगा। अगर मैं इसको डबल क्लिक करूंगा और हल्का सा इसको यहाँ पे कर देता हूँ ट्वेंटी, अब ये मेरा हल्का सा यहाँ पे लाउड हो जाएगा। ओके करूंगा मैं यहाँ पे, इसको प्ले करके देखूंगा अब क्लिक करके। एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना जानवरों को मार के खाया करता था। सभी जानवर उससे बहुत ज्यादा डरा करते थे। इस तरीके से आप ये इफेक्ट्स भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें इसको मैं टेन कर देता हूँ, थोड़ा ये सही सुनाई देगा इसमें। एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना जानवरों को मार के खाया करता था। सभी जानवर उससे बहुत ज्यादा डरा करते थे। तो ये हमारा एक इफेक्ट है एक तरीके से, इसको हम यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी वॉइस को थोड़ा सा क्वालिटी में बनाने के लिए। इसको मैं दोबारा से क्लिक करके इसको ज़ीरो कर देता हूँ। चलिए और दूसरे इफेक्ट्स हम यहाँ पे यूज़ करके देखते हैं। सिंगल वॉइस में अगर आपको यूज़ करना है तो यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है जिसका नाम है रिवर्ब। वैसे तो ये तीनों के तीनों साथ में एक जैसे तरीके से काम करते हैं, और ये जो डिले वाला ऑप्शन है, जहाँ पे भी आपको ये डिले वाला ऑप्शन दिखाई देगा, इसका मतलब आप अपनी आवाज़ को यहाँ पे गूंजने लायक बना सकते हैं। इसको हम डिटेल में अभी समझेंगे आगे। फिलहाल आपको सिंगल वॉइस के लिए सबसे बेस्ट यहाँ पे रिवर्ब है। ये ऑप्शन मुझे बता रहा है कि जिसमें आपको अप्लाई करना है, पहले मुझे उसको सेलेक्ट करना पड़ेगा, तभी मैं उसको यहाँ पे अप्लाई कर सकता हूँ। ये जो सेलेक्ट का ऑप्शन है, यहाँ से आप पूरी पट्टी को सेलेक्ट कर सकते हैं और अगर पर्टिकुलर एरिया में आपको सेलेक्ट करना है तो उस एरिया को इस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको पूरे को सेलेक्ट कर लेता हूँ। इफेक्ट में जाऊंगा और यहाँ अपना पहला ऑप्शन यूज करूंगा रिवर्ब। जैसे ही मैं यहाँ पे इसको क्लिक करूंगा, आप देखेंगे मेरे पास में काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। इसको मैं इस तरीके से खींच के बड़ा कर सकता हूँ। ओल्ड वर्जन में ये जो प्रीव्यू और अप्लाई है ये आपको नीचे की तरफ मिलेंगे। इसमें आपको सिर्फ एक ही चीज़ है जो यहाँ पे काम की है, वो है आपकी डिले। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है डिले का, प्री डिले के नाम से। इसको अगर आपको सुनना है तो आप प्रीव्यू पे क्लिक करना है। जो भी इसमें यहाँ पे चेंजेस होंगे वो आपको यहाँ पे पहले आप चेक कर लीजिए। एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना जानवरों। तो इस तरीके से आप अपनी आवाज़ को हल्का सा गूंजने लायक बना सकते हैं रिवर्ब की मदद से। आप चाहें तो इसमें जो गूंजने वाला एरिया है इसको हल्का सा डिले की मदद से कम कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा गूंजाना है तो इसको आगे की तरफ इस आवाज़ को, इसको डिले को यहाँ से आगे की तरफ कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको कम कर देता हूँ, दोबारा से प्रीव्यू करूँगा। एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना जानवरों। तो मैं यहाँ से इसको अप्लाई कर देता हूँ और ये इस तरीके से मेरा पूरा ये ग्राफ यहाँ पे चेंज हो जाएगा। हल्का सा मैं इसको डबल क्लिक करके इसको टेन कर देता हूँ और अब मैं इसको अगर प्ले करके दिखाऊंगा आपको। एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना जानवरों को मार के खाया करता था। सभी जानवर उससे बहुत ज्यादा डरा करते थे। तो इस तरीके से आप इस क्वालिटी की आवाज़ को अपनी सिंगल वॉइस में यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको कंट्रोल जेड कर देता हूँ यहाँ पे फिर से, और अपनी नॉर्मल आवाज़ जो थी वो मैं यहाँ पे लेके आऊँगा। इसको वापस से ये यहाँ पे ज़ीरो हो चुका है और रिवर्ब वाला जो ऑप्शन है वो मैंने यहाँ से हटा दिया है। एक और इफेक्ट्स है जो हमारा सिंगल वॉइस में इस्तेमाल हो सकता है, वो है हमारा ई क्यू एंड फिल्टर्स के अंदर Graphics इक्वलाइजेशन। Graphics इक्वलाइजेशन को जैसे ही आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, ये दोबारा से कह रहा है कि मुझे ये पूरा सेलेक्ट होना चाहिए एरिया जिसको मैं आपको अप्लाई करना है, तो मैं पूरे को सेलेक्ट कर देता हूँ यहाँ से। और अब मैं यहाँ पे इसको अगर अप्लाई करूँगा तो आप देखेंगे किस तरीके से मेरा जो एरिया है वो यहाँ पे आ जाएगा। इसको मैंने पहले से कस्टमाइज किया हुआ है। अगर आपके सामने ये आएगा तो ये जो फ्लैटन वाला ऑप्शन है इसको अगर आप प्लेन करना चाहते हैं तो इस तरीके से आपके सामने ये आएगा। अगर आप इसमें कुछ चीज़ चेंज करना चाहते हैं तो प्रीसेट एंड सेटिंग्स की आपको यहाँ पे कुछ पहली सेटिंग्स दे रखी हैं जिन पे क्लिक करके आप यहाँ पे जो सेटिंग्स हैं वो यहाँ पे चेंज कर सकते हैं।
जैसे कि आपने देखा कि यहाँ पे ऑलरेडी प्री डिफाइंड सेटिंग्स है, तो पहली सेटिंग मैंने यहाँ पे अप्लाई की और इसको मैं अगर चेक करना चाहता हूँ। एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना जानवरों, तो आपकी जो आवाज़ है वो थोड़ी सी इसमें चेंज हो जाएगी, यानी कि वो थोड़ी सी और परफेक्ट हो जाएगी। दूसरा अगर आपको इसमें अप्लाई करना है तो इस तरीके से बास कट ये जो है इसको हम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना तो इस तरीके से आप अपनी सिंगल आवाज़ को अलग-अलग टाइप से यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। ये आपकी हर एक आवाज़ को अलग टाइप से चेंज करेगा। एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना जो भी आपको अपने अकॉर्डिंग परफेक्ट लगती है आप यहाँ से चूज कर सकते हैं और उसको अपनी वीडियो में यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना जानवरों, तो फिलहाल मैं इसको दोबारा से एकदम प्लेन लाइन करना चाहता हूँ तो फ्लैट पे क्लिक करके यहाँ से इसको प्लेन लाइन बना दूंगा। एक और जो है जो सेटिंग्स मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, अगर आप इस सेटिंग को यहाँ पे यूज़ करना चाहते हैं तो इस सेटिंग को भी यूज़ कर सकते हैं। इनको हल्का सा एक डिसेंडिंग ऑर्डर में लेके आना है स्टार्टिंग से इस तरीके से, और इधर की साइड से भी इसको यहाँ पे एक असेंडिंग ऑर्डर हम यहाँ पे बना देते हैं इस तरीके। तो ये हमारा कुछ अलग टाइप का एक इफेक्ट बन जाएगा। एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना जानवरों, तो इस तरीके से अपनी सिंगल Voice को आप अलग-अलग तरीके से यहाँ पे डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं या फिर उनको आप चेंज करके यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपके जो Voice की क्वालिटी है वो यहाँ पे निखर के आएगी। एक जंगल में एक शेर रहता था, वो रोजाना जान, तो ये था हमारा Graphics EQ जो आप अपने सिंगल Voice के साथ में यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपने यहाँ पे दो तीन चीज़ें देखी जिससे आप अपनी सिंगल Voice को और भी परफेक्ट बना सकते हैं। इसी में आपको एक और इफेक्ट मैं आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे वॉल्यूम एंड कंप्रेशन में जो हमारा सबसे दूसरा इफेक्ट है ये है हमारा ऑटो डक। ये ऑप्शन बहुत ही काम का ऑप्शन है और ये किस तरीके से यहाँ पे काम करता है आइए देख लेते हैं। जब भी आप कोई सिंगल Voice रिकॉर्ड करते हैं तो हो सकता है आप बैकग्राउंड में कुछ म्यूजिक इसमें यूज़ करना चाहते हैं या फिर कुछ साउंड इफेक्ट्स यूज़ करना चाहते हैं, तो स्पेशली बैकग्राउंड म्यूजिक के लिए हमारा ये ऑटो डक जो है ये यहाँ पे इस्तेमाल होता है। और डायरेक्टली मैं यहाँ पे एक बैकग्राउंड म्यूजिक जो है यहाँ पे लेके आता हूँ। तो यहाँ पे मेरा एक बैकग्राउंड म्यूजिक है, इसको मैं ड्रैग करूंगा, यहाँ पे Audacity में लाऊंगा और इस जगह पे लाके छोड़ दूंगा। तो आप देखेंगे मेरा एक दूसरा ट्रैक बन जाएगा बैकग्राउंड म्यूजिक का। इसको मैं यहाँ पे उसी तरीके से थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ और ऊपर वाला जो हिस्सा है वो मेरा यहाँ पे रिकॉर्डिंग का है जो मैंने अभी यहाँ पे स्टोरी रिकॉर्ड की। इसको थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ इस तरीके से। अब यहाँ पे ये जो बैकग्राउंड साउंड है अगर मुझे इसको कम या ज़्यादा करना है तो उसके लिए मुझे यहाँ पे एक ऑप्शन दे रखा है एनवलप का। एनवलप या दूसरा एक ऑप्शन दे रखा है यहाँ पे मल्टी टूल का। इन दोनों की मदद से मैं इसको ज़्यादा या कम कर सकता हूँ। अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे इसमें एक हल्का सा व्हाइट कलर का हाईलाइट हो जाएगा। जो मेरा बैकग्राउंड साउंड है, अगर मैं इसको यहाँ पे ये जो इसकी ब्लू लाइन है, ये जो ब्लू लाइन है इस पे लाके अगर मैं यहाँ पे अपना कर्सर लेके आऊंगा तो ये इस तरीके से यहाँ पे ये दो एरो बन जाएंगी। ये जो दो एरो है इसको अगर मैं क्लिक करके नीचे की तरफ करूंगा तो आप देखेंगे मेरा ये यहाँ पे ये पतला हो जाएगा। इसका मतलब ये इसका जो इफेक्ट है वो यहाँ पे कम हो रहा है। और इसको अगर मैं ऊपर की तरफ खींचूंगा तो ये मेरा ज़्यादा हो जाएगा। कभी भी अगर आपको किसी साउंड को कम या ज़्यादा करना है तो उसको इस तरीके से आप यहाँ पे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको पूरा यहीं पे छोड़ देता हूँ। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ये जो टूल्स यहाँ पे दिए गए हैं, आपका यहाँ पे ये वाला जो कर्सर है ये हमेशा आपको सेलेक्ट रखना है, तभी आपका वो सिलेक्शन वाला यहाँ पे काम करेगा। अब ये दूसरा वाला जो टूल है ये क्या काम करता है इसको भी देख लीजिए। जब मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट करता हूँ तो ये व्हाइट कलर की लाइन यहाँ पे हो जाती है। इस टूल की मदद से मैं इस पूरे एरिया को कम या ज़्यादा यहाँ पे इस तरीके से कर सकता हूँ। अगर मैं इसके किसी पर्टिकुलर एरिया को यहाँ पे कम या ज़्यादा करना चाहता हूँ तब मेरा ये दूसरा वाला जो टूल है ये यहाँ पे काम आता है। अगर मैं चाहता हूँ कि इसका ये वाला जो एरिया है ये और ये वाला जो एरिया है ये, इन दोनों के बीच का एरिया मुझे अगर कम करना है तब मैं यहाँ पे इस तरीके से इनको जितना चाहे उतना इस तरीके से कम कर सकता हूँ। तो इस तरीके से आप किसी भी साउंड को कम या ज़्यादा यहाँ पे इन टूल्स की मदद से कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको कंट्रोल जेड कर देता हूँ। वापस से अपना जो ऊपर वाला टूल्स है ये डिफॉल्ट टूल है, हमेशा आपको ध्यान रखना है कि इस पे ये सेलेक्टेड होना चाहिए काम करते समय। यहाँ पे अगर मैं साउंड को प्ले करके दिखाऊंगा आपको,
एक जंगल में एक शेर रहता था। वो रोजाना जानवरों को मार के खाया करता था।
तो यहाँ पे आपने देखा मेरा जो साउंड है वो बहुत ही ज़्यादा मुझे आ रहा है बैकग्राउंड म्यूजिक। अगर मैं चाहूँ तो ये जो ऑप्शन है इसकी मदद से इसको इस तरीके से कम कर सकता हूँ यहाँ पे, और अगर कम करना चाहता हूँ तो और यहाँ पे इस तरीके से कम कर दूंगा इसको।
एक जंगल में एक शेर रहता था।
लेकिन कम होने के बावजूद जो इसमें परफेक्टनेस है वो अभी भी इसमें नहीं आ रही है। मैं चाहता हूं कि जहां जहां मेरी वॉइस है वहां वहां पे ऑटोमेटिकली मेरा जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो कम हो जाए और जहां पे खाली स्पेस है ऑटोमेटिकली वो वहां पे बढ़ जाए। उसको हम कहते हैं डकिंग। ऊपर मैं ये जो स्लैश वाला बटन है इसको दोबारा से क्लिक कर लेता हूं। तो अपने बैकग्राउंड म्यूजिक को इस तरीके से मैं एडजस्ट कर सकता हूं इसमें कि जहां जहां मैं बोल रहा हूं वो ऑटोमेटिकली मेरा बैकग्राउंड म्यूजिक वहां पे कम हो जाएगा और जहां जहां पे मेरा खाली जगह है ऑटोमेटिकली मेरा बैकग्राउंड म्यूजिक वहां पे ज्यादा हो जाएगा। तो इसको कैसे करते हैं आइए देख लेते हैं। सबसे पहले जो आपका बैकग्राउंड म्यूजिक है वो ऊपर की साइड होना चाहिए, बाकी सारे म्यूजिक नीचे की तरफ होने चाहिए, नहीं तो आपका ये जो ऑटो डकिंग है वो यहाँ पे काम नहीं करेगा। अगर मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा पूरे एरिया को, अगर मैं इसमें यहाँ पे अप्लाई करके आपको दिखा दूंगा तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा ये मुझे एरर दे देगा। अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहला मेरा जो काम है बैकग्राउंड म्यूजिक को ऊपर करना है। तो उसके लिए सिंपली ये जो ऑप्शन है यहाँ पे, इसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। इस जगह पे ये हैंड टूल बन जाएगा इस तरीके से। और इसको अगर मुझे ऊपर ले जाना है तो ड्रैग करके मैं ये इस तरीके से खींच के ऊपर की साइड ले जाऊंगा और यहाँ पे छोड़ दूंगा, तो आप देखेंगे ये मेरा ऊपर आ जाएगा, ये मेरा नीचे चला जाएगा। अब ये जो साउंड है इसमें ये ऑटो डकिंग यहाँ पे मैं यूज कर सकता हूँ। अब मैं जाऊंगा यहाँ पे और ऑटो डक पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे मेरा ऑप्शन आ जाएगा। जो भी सेटिंग है इसको बाय डिफॉल्ट रहने दीजिए और जैसे ही मैं यहाँ पे इसको अप्लाई करूंगा आप देखेंगे जहां जहां मेरा ग्राफ बढ़ रहा है वहां पे इसने ऑटोमेटिकली इसको कम कर दिया है साउंड को, और जहां जहां मेरा ग्राफ कम है, बिल्कुल ख़त्म है, वहां पे ये ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा। अब मैं अगर इसको यहाँ पे प्ले करके आपको दिखाऊंगा।
एक जंगल में एक शेर रहता था। वो रोजाना जानवरों को मार के खाया करता था। सभी जानवर उससे बहुत ज़्यादा डरा करते थे।
देखा आपने किस तरीके से मेरा जो साउंड है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे कम या ज़्यादा मैं यहाँ पे एडजस्ट कर सकता हूँ। अगर आपको लग रहा है कि साउंड बहुत ज़्यादा हो रहा है तो आप ये जो ऑप्शन है इसकी मदद से पूरे साउंड को यहाँ पे कम कर सकते हैं। अब आप इसको अगर यहाँ पे एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। दोनों साउंड यहाँ पे ऑटोमेटिकली मिक्स होके आएंगे। तो मैं डेस्कटॉप पे ही आपको यहाँ पे एक्सपोर्ट करके दिखा देता हूँ। जो भी चीज़ आएगी ओके ओके कर देना है और वो चीज़ मेरी यहाँ पे सेव हो चुकी। डेस्कटॉप पे मेरा ये आ चुका है, इसको मैं प्ले करके आपको दिखाऊंगा।
एक जंगल में एक शेर रहता था। वो रोजाना जानवरों को मार के खाया करता था। सभी जानवर उससे बहुत ज़्यादा डरा करते थे।
तो इस तरीके से हमारा जो ऑडियो है वो मिक्स होके यहाँ पे आ चुका है। और बैकग्राउंड म्यूजिक कभी भी अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो हमेशा डकिंग का इस्तेमाल करें। तो ये तो था हमारा सिंगल voice recording. अब आते हैं अपने मेन टॉपिक पे जिसका नाम है multi voice recording. तो मल्टीपल कैरेक्टर्स की वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे दो कैरेक्टर का कॉन्सेप्ट ले लेता हूँ। ये जो मेरा यहाँ पे ट्रैक बना हुआ है इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। अब चलिए मल्टीपल कैरेक्टर्स में बंटी और बंटी के पापा आपस में बात कर रहे हैं तो उसको हम किस तरीके से रिकॉर्ड करेंगे, आइए इसको देख लेते हैं। पहले मैं इस रिकॉर्डिंग बटन पे क्लिक करूंगा। अरे बंटी, जाओ और बाजार से कुछ सामान लेके आओ। जी पापा, अभी जाता हूँ। लेकिन बाजार से क्या लेके आना है? जाओ और बाजार से कुछ सब्जियां लेके आओ। ठीक है पापा। भिंडी लेके आनी है क्या? हाँ, जाओ भिंडी लेके आओ। स्पेस का बटन दबा के मैं इसको यहाँ पे रोक देता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे इसको मैनेज कर लेता हूँ इसी तरीके से, डिलीट करूँगा इसको इस तरीके से। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा वॉइस है उनको मैं यहाँ पे मैनेज कर लूँगा।
तो ये मेरे पास में दो कैरेक्टर के वॉइस हैं जो यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहे हैं। इसको मैं प्ले करके दिखा देता हूँ आप। अरे बंटी, जाओ और बाजार से कुछ सामान लेके आओ। जी पापा, अभी जाता हूँ, लेकिन बाजार से क्या लेके आना है? जाओ और बाजार से कुछ सब्जियाँ लेके आओ। ठीक है पापा। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो मेरी वॉइस है बिल्कुल सेम लग रही है सभी में। अब मैं यहाँ पे दोनों की आवाज़ को अगर चेंज करना चाहता हूँ, सबसे पहले मैं क्या करूँगा, पापा की जो आवाज़ है उसको मैं यहाँ से सेलेक्ट करूँगा, इफेक्ट में जाऊँगा और यहाँ पे मुझे एक ऑप्शन मिलेगा चेंज पिच। चेंज पिच पे अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मेरे पास में कुछ ऑप्शन आ जाएंगे। सबसे नीचे वाला जो ऑप्शन है परसेंटेज चेंज, ये मेरा यहाँ पे काम का ऑप्शन है। सबसे पहला मुझे ये क्या काम करना है, इसको यहाँ पे जीरो कर देना है। ये जो मेरी जीरो वैल्यू है इस पे मेरा जो आवाज़ है वो यहाँ पे नॉर्मल रहेगी जो मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड की है। इस वाले पॉइंट से अगर मैं इधर की साइड जाऊंगा तो मेरी आवाज़ वो पतली हो जाएगी और इस पॉइंट से अगर मैं इधर की साइड जाऊंगा तो वो आवाज़ मेरी मोटी हो जाएगी। अगर मैं ये परसेंटेज को प्लस में वैल्यू दूंगा तो ये मेरा जो कर्सर है वो मेरा इधर की साइड जाएगा और इसको माइनस में दूंगा तो ये मेरा इधर की साइड जाएगा। तो मुझे पापा की जो वैल्यू है उसको थोड़ा सा मोटा करना है तो इसको मैं इधर की साइड लेके जाऊंगा और इसको यहाँ पे मैं माइनस का टेन कर देता हूँ। जो भी वैल्यू आपको यहाँ पे सही लगती है उस हिसाब से आप यहाँ पे ले सकते हैं। प्रीव्यू का जो ऑप्शन है वो उसको आप यहाँ पे प्ले करके देख सकते हैं। तो जैसे ही मैं इसको यहाँ पे प्ले करूंगा,
अरे बंटी, जाओ और बाजार से कुछ सामान लेके आओ।
अब इसको अगर आपको और भी मोटा करना है तो इसको यहाँ पे इसकी जो वॉइस है इसको मैं कर देता हूँ माइनस ट्वेंटी। अब आप इसको प्ले करके देखिए।
अरे बंटी, जाओ और बाजार से कुछ सामान लेके आओ।
तो इस तरीके से आप जितना मोटा चाहें उतना आप इस आवाज़ को कर सकते हैं। इसको मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। ये मेरी पहली आवाज़ होगी। दूसरी मेरी ये वाली आवाज़ है, इसको अगर मुझे चेंज करना है तो सिंपल तरीका ये है कि आपको जाना है उसी तरीके से पिच वाले ऑप्शन में और यहाँ पे इस बार मैं जो वॉइस है यहाँ पे परसेंटेज को इस बार मैं प्लस में करूँगा और इसको कर देता हूँ थर्टी। इससे मेरी वॉइस पतली हो जाएगी। इसको मैं सुन लेता हूँ।
जी पापा, अभी जाता हूँ, लेकिन बाजार से क्या लेके आना है?
इस तरीके से मैं इसको अप्लाई करूंगा और अब मैं पहला जो डायलॉग है उसको अगर सुनूंगा,
अरे बंटी, जाओ और बाजार से कुछ सामान लेके आओ।
जी पापा, अभी जाता हूँ, लेकिन बाजार से क्या लेके आना है?
इस तरीके से मैं अपनी आवाज़ को चेंज कर सकता हूँ। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है, अगर मेरी ऑडियो यहाँ पे बहुत ही लंबी है तो सारे के सारे डायलॉग्स मुझे यहाँ पे बार-बार चेंज करने पड़ेंगे, जिसमें मुझे सबसे ज़्यादा परेशानी होने वाली है। इस परेशानी को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे ट्रैक के साथ में खेलना आना चाहिए, तब आप इस परेशानी को चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं। अब ये ट्रैक के साथ कैसे खेलते हैं, चलिए अब मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो ये जो वॉइस है इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ ट्रैक को, और इस वॉइस को हम दोबारा से यहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे कुछ दूसरे तरीके से। ट्रैक में मैंने आपको स्टार्टिंग में थोड़ा सा कुछ इंट्रो दिया था कि ये जो ट्रैक हैं ये यहाँ पे मुझे चार तरह के ट्रैक दे रखे हैं, mono track, stereo track, level track और टाइम ट्रैक।
जो हमारा इस समय बाय डिफ़ॉल्ट सेट है वो है हमारा यहाँ पे स्टीरियो ट्रैक। अगर मुझे ये मोनो ट्रैक सेट करना है तो मैं यहाँ पे मोनो ट्रैक सेट कर सकता हूँ। सिंपली मुझे यहाँ पे क्लिक करना है। तो इसको अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे इस तरीके से मोनो ट्रैक आ जाएगा और केवल सिंगल लाइन में मेरी जो रिकॉर्डिंग है वो यहाँ पे स्टार्ट होगी। प्ले करूँगा, हेलो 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 हेलो। इस तरीके से मैंने अभी आपने देखा कि मैंने मोनो ट्रैक बनाया और जैसे ही मैंने इसको यहाँ पे रिकॉर्ड किया मेरा दूसरा ट्रैक ऑटोमेटिकली बन गया स्टीरियो, क्योंकि मेरा बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे स्टीरियो ट्रैक सेलेक्टेड है। तो अब ये जो मोनो ट्रैक है इसको मैं यहाँ पे किस तरीके से यहाँ चेंज करूँ, किस तरीके से यहाँ पे एडजस्ट करूँ, उसके लिए मुझे जाना पड़ेगा यहाँ पे ऑडियो सेटिंग में। ऑडियो सेटिंग में जाने के बाद दोबारा से हम वहीं पे जाएंगे जो मैंने स्टार्टिंग में सेटिंग करी थी, और यहाँ पे चैनल्स में मुझे आप देख सकते हैं स्टीरियो ऑलरेडी सेलेक्टेड है। अगर मैं इसको मोनो करना चाहता हूँ, सिंगल करना चाहता हूँ, तो ये जो मोनो ट्रैक है इसको मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और ओके करूँगा। अब मेरा ये यहाँ पे मोनो ट्रैक मैं यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकता हूँ। दोनों को मैं यहाँ से पहले डिलीट कर देता हूँ। अब सबसे पहले मैं एक मोनो ट्रैक ले लेता हूँ और कुछ यहाँ पे मैं रिकॉर्ड करता हूँ। हेलो हेलो हेलो, ये मेरा एक ट्रैक हो गया। अगर मुझे इसमें नीचे की तरफ दूसरा ट्रैक यहाँ पे ऐड करना है तो दोबारा से मैं यहाँ पे मोनो ट्रैक ऐड करूँगा और इस बार ये मेरा यहाँ पे सेलेक्टेड रहेगा। जिस पे मैं क्लिक करूँगा वो चीज़ मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर सकता हूँ। इस पे अगर मुझे रिकॉर्ड करनी है तो इस पे सेलेक्ट कर सकता हूँ, इस पे मुझे काम करना है तो इसको सेलेक्ट कर सकता हूँ। इस तरीके से आप इसमें जितने चाहें उतने मोनो ट्रैक बना सकते हैं। डिलीट करना है तो कट के बटन से डिलीट कर सकते हैं, मिनिमाइज करना है तो ये वाला जो ऑप्शन है इसकी मदद से आप यहाँ पे मिनिमाइज कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको ओपन कर देता हूँ यहाँ पे। अब दोबारा से मैं बंटी और उसके पापा की आवाज़ यहाँ पे रिकॉर्ड करूंगा, लेकिन यहाँ पे कुछ अलग तरीके से रिकॉर्ड करूंगा। सबसे पहले मैं इन दोनों ट्रैक्स को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। शिफ्ट के साथ मैं दोनों को मैं एक साथ सेलेक्ट कर सकता हूँ और व्यू में जाके इनको यहाँ पे फिट कर देता हूँ। तो मैं जाऊँगा यहाँ पे व्यू में, ट्रैक साइज में और फिट हाइट, हाइट में ये दोनों मेरे इस तरीके से फिट हो जाएंगे। अब जो पापा का है वो मैं यहाँ डायलॉग यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा और जो मेरा बंटी वाला डायलॉग है वो मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा। अगर मैं इसको रीनेम करना चाहता हूं ताकि मुझे याद रहे तो नेम पे क्लिक करके मैं यहाँ पे इसका नाम दे देता हूं पा पा, और ये वाला जो ट्रैक है इसका मैं नाम दे देता हूं बंटी। जब ये सेव होंगे तो इन्हीं नाम से ये सेव होंगे और इनको अगर साथ में मिक्स करके आप सेव करना चाहते हैं तो मिक्स करके भी सेव कर सकते हैं। फिलहाल मेरा जो ये ट्रैक है वो यहाँ पे अलग-अलग दो ट्रैक बन चुके हैं जिनमें मैं दो अलग-अलग वॉइस यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकता हूँ। अगर आप तीन चार जितने चाहें उतने ट्रैक आप यहाँ पे बना सकते हैं। इसका ये येलो लाइन है, इसकी मदद से इन ट्रैक्स को इस तरीके से छोटा या बड़ा कर सकते हैं। फिट करना है तो सभी को सेलेक्ट कर लीजिए यहाँ पे और व्यू में जाएंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फिट हाइट।
मिनिमाइज करना है तो जो जिसका काम खत्म हो गया इस तरीके से मिनिमाइज कर सकते। चलिए दोबारा से अब इसको रिकॉर्ड करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे पापा को सेलेक्ट करूंगा इधर और यहाँ पे इसकी आवाज़ को रिकॉर्ड करूंगा। अरे बंटी जाओ बाजार और कुछ सामान लेके आओ। स्टॉप का बटन करूंगा तो ये यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरीके से मेरा ये ख़त्म हो गया। अब मैं इस वाले पे क्लिक करूंगा यहाँ पे तो ये वाला ट्रैक मेरा स्टार्ट हो जाएगा और अपना जो कर्सर है अब मैं यहाँ पे इसको लेके आऊँगा। जहाँ से मुझे ये आवाज़ रिकॉर्ड करनी है वहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ से मुझे ये दूसरा डायलॉग ऑन करना है। दोबारा से मैं रिकॉर्ड का बटन दबाऊंगा या फिर इसका शॉर्टकट है आर, आर बटन से भी आप यहाँ पे इसको रिकॉर्डिंग को ऑन कर सकते हैं। तो मैं आर बटन दबाऊंगा यहाँ पे। ठीक है पापा, मैं अभी बाजार जाता हूँ और सब्जी लेके आता हूँ, लेकिन सब्जी में क्या लेके आना है। दोबारा से स्टॉप बटन दबाऊंगा। दोबारा से अब मैं पापा का डायलॉग बोलूंगा यहाँ पे और इधर ही मैं यहाँ पे इसको क्लिक कर दूंगा। जो मन करे वो लेके आना, लेकिन हाँ भिंडी ज़रूर लेके आना। तो इस तरीके से आप जितना लंबा चाहें उतना लंबा अपना डायलॉग यहाँ पे खींच सकते हैं। उसके बाद अगर आपको मैनेज करना है यहाँ पे तो यहाँ पे प्ले करके देख सकते हैं आप। बंटी जाओ यहाँ पे थोड़ा सा पॉज है, इसको मैं यहाँ से एडिट करके डिलीट कर देता हूँ। बंटी जाओ बाजार जाओ और कुछ सब्जी लेके आओ। अब यहाँ पे जो है मेरा ये एंड हो रहा है तो इसको मैं यहाँ से डिलीट करूँगा। अब इसको खींच के मैं आगे लाना चाहता हूँ, ये हैंड का जो बटन है यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा और इस तरीके से मैं यहाँ पे इसको खींच के आगे ला सकता हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा पॉज है, मैं यहाँ से इसको डिलीट कर देता हूँ और ये वाला जो ट्रैक है इसको खींच के यहाँ पे लेके आऊँगा इस तरीके से। इस तरीके से मेरा ये ट्रैक यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब मैं इसको यहाँ पे प्ले करूँगा आपको। बंटी जाओ बाजार जाओ और कुछ सब्जी लेके आओ। ठीक है पापा, मैं अभी बाजार जाता हूँ और सब्जी लेके आता हूँ, लेकिन सब्जी में क्या लेके आना है? जो मन करे वो लेके आना, लेकिन हाँ भिंडी ज़रूर लेके आना। अब यहाँ पे मेरी वॉइस रिकॉर्ड हो चुकी है। सबसे पहले तो आप देख रहे हैं यहाँ पे बिल्कुल सेम वॉइस लग रही है बंटी की भी और पापा की। अब यहाँ पे अगर मुझे वॉइस को चेंज करना है तो सबसे पहले इधर का जो पैनल है इसमें आपको नीचे की तरफ सेलेक्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस पर आप क्लिक करके पूरे पैनल को सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे और एक साथ पूरी आवाज़ को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। चेंज करने का तरीका मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ आपको। इफेक्ट में जाना है, पिच में जाना है और चेंज पिच पे क्लिक करना है। चेंज पिच में यहाँ पे अगर आप इस वाले कर्सर को बिल्कुल ज़ीरो कर देंगे यहाँ पे तो ये बिल्कुल नॉर्मल आवाज़ हो जाएगी। अब मुझे पापा की आवाज़ थोड़ी सी यहाँ पे बढ़ानी है तो इसको मैं कर देता हूँ माइनस का ट्वेंटी, तो पापा की आवाज़ इसमें ये थोड़ी सी बढ़ जाएगी। इसको मैं यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा, पूरी आवाज़ मेरी यहाँ पे चेंज हो जाएगी। यहाँ पे अगर आपको इसकी आवाज़ में थोड़ा और इफेक्ट लाना है तो ये जो ऊपर का ऑप्शन है गेन वाला, यहाँ से इसकी आवाज़ थोड़ी सी लाउड हो जाएगी। यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ टेन। अब मैं इसको यहाँ पे प्ले करूँगा।
बंटी जाओ बाजार जाओ और कुछ सब्जी लेके आओ।
इस तरीके से आप अलग-अलग तरीके से अपनी वॉइस को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको कंट्रोल जेड कर देता हूँ और केवल जो पिच मैंने इसमें यहाँ पे लगाई थी वही ये यहाँ पे यूज़ की है, यहाँ पे माइनस ट्वेंटी वाली, और मेरी जो आवाज़ है वो इस तरीके से अब पापा की यहाँ पे रहेगी।
बंटी जाओ बाजार जाओ और कुछ सब्जी लेके आओ।
अब मैं जो बंटी है इसकी आवाज़ को यहाँ पे चेंज करूँगा। इसके लिए मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा तो इसके सारे डायलॉग लास्ट तक जितने भी डायलॉग होंगे वो यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएंगे। दोबारा से मैं पिच में जाऊँगा, चेंज पिच पे क्लिक करूँगा। इस बार मुझे ये जो वैल्यू है वो इधर दूसरी साइड में ले जानी है और इसकी वैल्यू को मैं यहाँ पे कर देता हूँ थर्टी, थर्टी फोर्टी जितना आप पतला करना चाहें उतना कर सकते हैं और इसको मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगा। तो अब मेरी जो बंटी की आवाज़ है वो यहाँ पे पतली हो चुकी है। अब मैं इसको अगर आपको प्ले करके दिखाऊंगा,
ठीक है पापा, मैं अभी बाजार जाता हूँ और सब्जी लेके आता हूँ।
स्टार्टिंग से अगर मैं पूरी आपको यहाँ पे प्ले करूँगा,
बंटी, जाओ बाजार जाओ और कुछ सब्जी लेके आओ।
ठीक है पापा, मैं अभी बाजार जाता हूँ और सब्जी लेके आता हूँ, लेकिन सब्जी में क्या लेके आना है?
जो मन करे वो लेके आना, लेकिन हाँ भिंडी जरूर लेके आना।
इस तरीके से आप यहाँ पे अपना जो डायलॉग है उसको अलग-अलग ट्रैक में सेव कर सकते हैं। अगर आपके पास और भी कैरेक्टर हैं तो आप यहाँ पे नीचे की तरफ और कैरेक्टर यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट हमारा जो ये है ये मिक्स करके यहाँ पे सेव करता है। अगर मैं इसको यहाँ पे एक्सपोर्ट करूँगा, हमेशा आपको वेव फाइल में सेव करना है और cartoon नाम से मैं यहाँ पे फाइल को सेव कर देता हूँ। ओके ओके करूँगा, जो भी आएगा मेरे पास। अब मैं इसको यहाँ पे आपको प्ले करके दिखा देता हूँ।
बंटी, जाओ बाजार जाओ और कुछ सब्जी लेके आओ।
ठीक है पापा, मैं अभी बाजार जाता हूँ और सब्जी लेके आता हूँ, लेकिन सब्जी में क्या लेके आना है?
जो मन करे वो लेके आना, लेकिन हाँ भिंडी जरूर लेके आना।
लेकिन आप चाहते हैं कि इसमें एक सिंगल ट्रैक जो है उसकी अलग यहाँ पे आवाज़ हो तो सिंपली तो सिंपल उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे बस जाना है फाइल में, एक्सपोर्ट करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सपोर्ट सेलेक्टेड ऑडियो। इस ऑडियो में आपको वेव फाइल या जो भी फाइल आपको सेलेक्ट करनी है वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए और इसको मैं नाम देता हूँ सिंगल। तो ये मैं यहाँ पे सेव कर दूंगा। अब इसको अगर आप यहाँ पे चेक करेंगे
बंटी, जाओ बाजार जाओ और कुछ सब्जी लेके आओ।
तो यहाँ पे केवल पापा की जो आवाज़ है वही यहाँ पे आएगी, बंटी की आवाज़ यहाँ पे नहीं आएगी।
जो मन करे वो लेके आना, लेकिन हाँ भिंडी जरूर लेके आना।
तो इस तरीके से सिंगल ट्रैक चाहें आप सिंगल ट्रैक यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, मल्टीपल ट्रैक आप चाहें तो मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट हमारा ये मल्टीपल ही यहाँ पे सेव करेगा। अगर आप इसमें यहाँ पे स्टीरियो ट्रैक लेंगे, ये हमारा डबल ट्रैक होता है। अगर आप इन ट्रैक्स को यहाँ पे मोनो ट्रैक्स में कन्वर्ट करना चाहते हैं दोनों को अलग-अलग, तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है और स्प्लिट स्टीरियो टू मोनो पे हमें यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो ये दो अलग-अलग ट्रैक हमारे यहाँ पे हो चुके हैं। इनको अगर आपको यहाँ पे एडजस्ट करना है तो क्लिक करना है और इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप इस ट्रैक को कहीं पे भी ऊपर नीचे ऐड कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे इन दोनों को डिलीट कर देता हूँ, नीचे वालों को। इसी तरीके से अगर आपको मोनो को यहाँ पे स्टीरियो में बनाना है डबल करके, ऊपर वाला जो ट्रैक है इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे मुझे एक ऑप्शन मिल जाएगा मेक स्टीरियो ट्रैक।
एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे दो ट्रैक होने चाहिए मोनो के, तभी ये हमारा स्टीरियो बन पाएंगे। सिंगल मोनो से हमारा ये स्टीरियो नहीं बन पाएगा। मैं सिंपली इसको मेक स्टीरियो पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे दोनों अब यहाँ पे जॉइंट हो चुके हैं और एक ही ट्रैक में यहाँ पे आ चुके हैं। अगर आप इनको मिक्स करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप इनको मिक्स भी कर सकते हैं। मिक्स करने का सबसे आसान तरीका ये है कि सबको पहले यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, ट्रैक में जाना है आपको। ट्रैक में एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे mix stereo down to mono, इस पे मैं क्लिक करूंगा तो ये दोनों ट्रैक आपस में मिक्स हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप इनको मिक्स भी कर सकते हैं या फिर दोनों को अलग-अलग निकालना चाहते हैं दोनों को अलग-अलग निकाल सकते हैं। बिना स्टीरियो करे अगर आप दोनों को मिक्स करना चाहते हैं और आप चाहते हैं एक नया ट्रैक मिक्स कर होके आपका नीचे आ जाए तो दोनों को आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पे ट्रैक में जाना है, मिक्स में जाना है। सबसे लास्ट वाला जो ऑप्शन है mix and render to new track, तो ये इन दोनों को मिक्स करके एक नया ट्रैक यहाँ पे नीचे की तरफ दे देगा। इस तरीके से ट्रैक के साथ आपको खेलना आना चाहिए। तो ये था हमारा सिंपल बंटी और उसके पापा का कन्वर्सेशन। अब चलिए वन बाय वन हम यहाँ पे अलग-अलग वॉइस को यहाँ पे चेंज करके देखेंगे। अब दूसरा एग्जाम्पल में मान लीजिए एक बच्चा है, वो किसी मॉन्स्टर से बात करता है, तो हमारा जो मॉन्स्टर है उसकी आवाज़ को हम यहाँ पे कैसे चेंज करेंगे, आइए इसको देख लेते हैं। सबसे पहले मैं ये जो ट्रैक है इनका जो काम है वो यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, तो उसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। अब चलिए एक बच्चा एक मॉन्स्टर से बात कर रहा है, तो सिंपली पहले हम अपनी नॉर्मल आवाज़ में उसको रिकॉर्ड कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैं दो मोनो ट्रैक ले लेता हूँ, एक ये हमारा हो जाएगा बच्चे का और दूसरा हमारा हो जाएगा मॉन्स्टर का। इसको मैं नाम दे देता हूँ, इसका नाम दे देता हूँ चाइल्ड, इसका नाम दे देता हूँ मैं यहाँ पे मॉन्स्टर। दोनों ट्रैक को यहाँ पे मैं ट्रैक साइज में जाके हाइट में फिट कर लेता हूँ। अगर आपको और भी ट्रैक्स की ज़रूरत पड़ती है, और भी कैरेक्टर हैं, तो आप यहाँ पे और भी नीचे की तरफ बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं ये वाला जो ट्रैक है इस पर क्लिक करूँगा। यहाँ पे ध्यान रहे आपका ये यहाँ पे क्लिक होना चाहिए, सेलेक्टेड होना चाहिए, हल्का सा ब्लू हो जाएगा आपका ये, और आपका कर्सर ऑटोमेटिकली यहाँ पे होम पे आ जाएगा। अब रिकॉर्डिंग वाले पे मैं क्लिक करूँगा। ए, कौन है वहाँ पे, बाहर निकलो, मुझे आपसे डर लग रहा है। अब मेरी ये यहाँ पे एक वॉइस रिकॉर्ड हो चुकी है। अब मैं यहाँ पे दूसरी वॉइस को यहाँ पे क्लिक करूंगा जहां से मुझे ये वॉइस रिकॉर्ड करनी है। दोबारा से आर बटन दबा सकता हूँ या डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करूंगा। मैं एक मॉन्स्टर हूँ और मैं तुमको यहाँ पे खाने आया हूँ। दोबारा से बच्चे वाले पे मैं क्लिक करूंगा यहाँ पे, लेकिन तुम मुझे क्यों खाना चाहते हो। दोबारा से मैं यहाँ पे मॉन्स्टर वाले पे क्लिक करूंगा, क्योंकि मुझे बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद हैं और उनको खाने पे मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। तो ये हमारी आवाज़ यहाँ पे रिकॉर्ड हो चुकी है और अब मैं यहाँ पे ये जो आवाज़ है इसको यहाँ पे चेंज करूँगा। सबसे पहले मैं थोड़ा सा इसको जूम आउट कर लेता हूँ ताकि सारी चीज़ें मुझे यहाँ पे दिखाई दें। छोटा करना चाहते हैं इसको तो अपने हिसाब से थोड़ा सा छोटा कर सकते हैं इस तरीके से।
अब सबसे पहला जो काम है, मेरे को चाइल्ड का जो आवाज़ है उसको यहाँ पे मैं चेंज कर लेता हूँ। इफेक्ट में जाना है, पहले ही मैं आपको बता चुका हूँ, इसके लिए ऑलरेडी पिच में जाना है। अब मुझे यहाँ थोड़ा सा और मैं थर्टी की जगह इसको फोर्टी कर देता हूँ ताकि इस दूसरे बच्चे की आवाज़ यहाँ पे बने, थोड़ी और पतली हो जाए। इसको मैं यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा।
ए, कौन है वहाँ पे? बाहर निकलो, मुझे आपसे डर लग रहा है।
इस तरीके से ये अब देख सकते हैं बच्चे की आवाज़ पतली हो चुकी है। अब ये जो आवाज़ है इसको मुझे मॉन्स्टर की आवाज़ बनाना है। तो सबसे पहले तो सेलेक्ट पे बटन पे दबाएंगे तो जितने भी आपके ट्रैक हैं वो सारे के सारे ट्रैक यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएंगे। ध्यान रहे सारे ट्रैक आपके सेलेक्ट होने चाहिए, तभी आपकी जो आवाज़ है वो सभी में अप्लाई होगी। इसके बाद इफेक्ट पे जाना है, दोबारा से पिच पे जाना है, चेंज पिच पे क्लिक करना है। सबसे पहले मैं इसको यहाँ पे ज़ीरो कर लेता हूँ ताकि ये नॉर्मल आवाज़ में आ जाए। इसके बाद इसको मैं अगर मॉन्स्टर बनाना चाहता हूँ तो इसकी आवाज़ को बहुत ज़्यादा मोटा कर दूंगा मैं यहाँ पे। इसको मैं कर देता हूँ माइनस फिफ्टी। माइनस फिफ्टी पे जैसे यहाँ पे ऑन करूँगा और इसको मैं अगर प्रीव्यू यहाँ पे करूँगा,
मैं एक मॉन्स्टर हूँ और मैं तुमको यहाँ पे खाने आया हूँ।
इसको अगर मैं कम करना चाहूँ तो फोर्टी पे यहाँ पे चेंज करके देख सकता हूँ।
मैं एक मॉन्स्टर हूँ और मैं तुमको यहाँ पे खाने आया हूँ।
तो फोर्टी पे मुझे ये सही लग रही है यहाँ पे, तो मैं इसको यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा। अब ये आवाज़ थोड़ी सी मुझे हल्की लग रही है, तो यहाँ पे इसको अगर लाउड करना है आवाज़ को तो उसके लिए हमें एक गेन का ऑप्शन मिल जाता है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे जो ऊपर वाला जो लाउडनेस है इसको बढ़ा देता हूँ, टेन कर देता हूँ यहाँ पे। तो इसकी जो थोड़ी सी आवाज़ की लाउडनेस है वो बढ़ जाएगी और इसमें जो मॉन्स्टर वाला जो फील है वो थोड़ा सा और आ जाएगा। प्ले करके दिखाऊंगा आपको।
मैं एक मॉन्स्टर हूँ और मैं तुमको यहाँ पे खाने आया हूँ।
इस तरीके से आपका पूरा डायलॉग मेरा प्रिपेयर हो चुका है, पूरी स्क्रिप्ट।
ए, कौन है वहाँ पे? बाहर निकलो, मुझे आपसे डर लग रहा है।
मैं एक मॉन्स्टर हूँ और मैं तुमको यहाँ पे खाने आया हूँ।
लेकिन तुम मुझे क्यों खाना चाहते हो?
क्योंकि मुझे बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद हैं।
तो इस तरीके से आप यहाँ पे जो मॉन्स्टर है उसकी आवाज़ को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। इसको अगर आप थोड़ा सा गूंजने वाला आवाज़ बनाना चाहते हैं तो गूंजने वाला भी आवाज़ बना सकते हैं। गूंजने वाले आवाज़ के लिए हम एक दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं जिसमें एक आदमी एक भूत से बात करता है और एक चुड़ैल से बात करता है। यहाँ पे हम तीन कैरेक्टर लेंगे और उनकी आवाज़ को हम किस तरीके से यहाँ पे अलग-अलग अप्लाई करते हैं, चलिए इसको भी देख लेते हैं। सबसे पहले ये जो ट्रैक्स हैं इनको मैं यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ। तो चलिए यहाँ पे जल्दी से तीन ट्रैक हम यहाँ पे ले लेते हैं। सबसे पहले हमारा यहाँ पे हो गया ये आदमी का ट्रैक, दूसरा हमारा हो गया यहाँ पे भूत का ट्रैक और तीसरा हमारा यहाँ पे हो जाएगा एक फीमेल चुड़ैल का ट्रैक। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ मैन, और दूसरा मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ घोस्ट, और तीसरा मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ एक चुड़ैल को इंग्लिश में क्या कहते हैं मुझे पता नहीं, मैं यहाँ पे चुड़ैल ही लिख देता हूँ। अब यहाँ पे इन तीनों ट्रैकों को सेलेक्ट कर लीजिए शिफ्ट के साथ में, और इनको अगर आप फिट करना चाहते हैं तो व्यू में जाना है, यहाँ पे फिट हाइट पे क्लिक करना है, ये तीनों ट्रैक यहाँ पे अच्छे तरीके से फैल जाएंगे। अब चलिए यहाँ पे रिकॉर्डिंग शुरू कर देते हैं। सबसे पहले अपना आदमी का डायलॉग हम यहाँ पे बोलेंगे, ए कौन है वहाँ पे, कौन हो तुम दोनों और यहाँ पे क्या कर रहे हो। ये मेरा एक ट्रैक यहाँ पे ख़त्म हो गया, इसको मैं डायरेक्टली हैंड टू हैंड यहाँ पे इस तरीके से मैनेज कर देता हूँ। दूसरा ट्रैक मैं यहाँ से स्टार्ट करूँगा, दूसरा डायलॉग अपना रिकॉर्ड बटन पे क्लिक करूँगा। मैं एक भूत हूँ जो 200 साल पहले मर चुका हूँ। स्टॉप का बटन दबाऊंगा, मैं स्पेस का बटन दबा के इसको स्टॉप कर दूंगा और यहाँ से ये जो एक्स्ट्रा इसमें स्पेस इसको यहाँ पे हटा देता हूँ। अब मैं यहाँ पे अपना तीसरा ट्रैक यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इधर से यहाँ पे इसको ऑन करूँगा अपना तीसरा डायलॉग। इस बार मुझे थोड़ा सा अपना आवाज़ को पतला करना है और यहाँ पे पतली आवाज़ के साथ में इसको रिकॉर्ड करना है।
हा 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 हा, मैं एक चुड़ैल हूँ और मैं तुमको यहाँ पे खाने आई हूँ।
अब आप दोबारा से आदमी का डायलॉग यहाँ पे रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो इसी तरीके से तीनों ट्रैक्स में क्लिक कर करके यहाँ पे आगे की तरफ रिकॉर्ड करते चले जाइए। अब यहाँ पे मैं एक बार प्ले करके देख लेता हूँ। बाद में अगर आपको इनके बीच में गैप लाना है या फिर इनको पास करना है तो आप ब्लेंडर में जाके भी इनको एडिट कर सकते हैं। इसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, एपिसोड नंबर 40 में आप देख सकते हैं किस तरीके से हम अपनी ऑडियो को कार्टून में इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे अब हमारे पास में तीन ऑडियो आ चुकी हैं और तीनों को अब हम यहाँ पे बारी-बारी से चेंज करके देखेंगे। सबसे पहले जो आदमी है उसकी आवाज़ नॉर्मल रहेगी। ए, कौन है वहाँ पे, कौन हो तुम दोनों और यहाँ पे क्या कर रहे हो। इसको अगर आप यहाँ पे थोड़ा बहुत चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको जाना है इफेक्ट में। उसी तरीके से जो हमारा पिच वाला ऑप्शन है यहाँ से आप इसकी पिच को चेंज कर सकते हैं। हल्का सा मैं इसको ज़ीरो कर देता हूँ और इसको हल्का सा थोड़ा सा टेन बढ़ा देता हूँ इस तरीके से। और अब मैं इसको प्ले करके देखूंगा।
ए, कौन है वहाँ पे, कौन हो तुम दोनों और यहाँ पे क्या कर रहे हो।
इस तरीके से अगर आप इसको और भी फनी बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा और आप इसको पिच को यहाँ पे बढ़ा दीजिए। ध्यान रहे पूरा ट्रैक आपका सेलेक्ट होना चाहिए। यहाँ से आप इसको सेलेक्ट करेंगे जिससे आपका पूरा ट्रैक लास्ट तक सेलेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद में यहाँ पे चेंज पिच पे क्लिक करेंगे। इसको मैं यहाँ कर देता हूँ 20।
ए, कौन है वहाँ पे, कौन हो तुम दोनों और यहाँ पे क्या कर रहे हो।
इस तरीके से इसको थोड़ा सा आप फनी बना सकते हैं। अब आते हैं अपने घोस्ट पे। घोस्ट की जो आवाज़ है उसको अगर हम यहाँ पे नॉर्मली अगर आप देखेंगे, मैं एक भूत हूँ जो 200 साल पहले मर चुका हूँ।
हा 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 हा, मैं एक चुड़ैल हूँ।
तो इन दोनों की आवाज़ अगर आप नॉर्मली यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे तो ये कभी भी आपकी इफेक्टिव नहीं होने वाली है, ना ही इसमें कोई किसी भी तरह का फील मेरे को महसूस हो रहा है।
तो इसके लिए सबसे पहले जो घोस्ट है इसकी आवाज़ थोड़ी सी गूंजने वाली होनी चाहिए। इसी तरीके से चुड़ैल है उसकी आवाज़ भी थोड़ी सी गूंजने वाली होनी चाहिए। इसके लिए घोस्ट वाला जो है इसको मैं सेलेक्ट करूँगा, इफेक्ट में जाऊँगा और ये जो मेरा गूंजने वाला जो काम है वो मेरा यहाँ पे होता है डिले के साथ में। और ये जो डिले है इसके साथ में इको और रिवर्ब इसके साथ और भी यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं। और सबसे परफेक्ट यहाँ पे जो काम करेगा वो करेगा इको। इको यहाँ पे कैसे काम करेगा चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे बाय डिफॉल्ट 0.5 सेट है तो मैं इसको यहाँ पे 0 कर देता हूँ, इसको भी मैं यहाँ पे 0 कर देता हूँ सबसे पहले। अब यहाँ पे मेरे पास में दो ऑप्शन दे रखे हैं, डिले टाइम सेकेंड्स और डिले फैक्टर। तो इको क्या काम करता है, हमारी जो आवाज़ है उसको डबल कर देता है, दुगना। जैसे कि पहाड़ पे आप कुछ बोल रहे हैं और वो गूंजने लगती है आवाज़ डबल करके, या फिर कहीं पे ऐसे जगह पे खड़े हैं जहाँ पे आप बोलते हैं तो आवाज़ आपकी गूंजने लगती है, वो चीज़ें हम यहाँ से इसको मैनेज कर सकते हैं। सबसे पहला ऑप्शन जो है इससे हमारी जो आवाज़ है वो यहाँ पे डबल हो जाएगी। जितना भी सेकंड हम यहाँ पे सेट करेंगे, ध्यान रहे सेकंड हम यहाँ पे पॉइंट में ही सेट करेंगे, पॉइंट वन से पॉइंट नाइन तक ही यहाँ पे सेट करेंगे। अगर मैं इसको पॉइंट सिक्स कर दूंगा, जीरो पॉइंट सिक्स, और उनके बीच का जो डिले होगा वो होगा हमारा पॉइंट छः सेकंड का, यानी छः सेकंड बाद वो मेरी दूसरी आवाज़ यहाँ पे सुनाई देगी। लेकिन दूसरी आवाज़ सुनने के लिए मुझे यहाँ पे डिके फैक्टर को भी बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि इसका मतलब होता है कि वो जो दूसरी आवाज़ आ रही है उसका साउंड कितना लाउड है, कितनी तेज है वो आवाज़ दूसरी वाली। तो अगर वो ज़ीरो है तो वो हमें बिल्कुल भी नहीं सुनाई देगी, इसलिए मैं इसको यहाँ पे पॉइंट नाइन कर देता हूँ ताकि वो बहुत लाउड हो जाए। अगर मैं इसको यहाँ पे प्रीव्यू आपको करके दिखाऊंगा,
मैं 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 मैं
तो यहाँ पे मैंने पॉइंट सिक्स इसकी वैल्यू कर दी है, पॉइंट वन इसकी वैल्यू कर दी है। अब मैंने इसको पॉइंट वन पे चेक कर लेता हूँ पहले।
मैं एक भूत हूँ जो 200 साल पहले मर चुका हूँ।
तो आपने देखा दो वैल्यू यहाँ पे दो आवाज़ आ तो रही हैं, लेकिन दूसरी आवाज़ मेरी बहुत कम आ रही है। तो इसको मैं यहाँ पे थ्री कर देता हूँ और इसको मैं यहाँ पे फाइव कर देता हूँ। अब मैं इसको प्रीव्यू करूँगा।
मैं एक भूत हूँ जो 200 साल पहले मर चुका हूँ।
तो आपने देखा किस तरीके से मेरी दो दो आवाज़ यहाँ पे गूंज रही हैं और दूसरी आवाज़ ही मेरी परफेक्टली यहाँ पे काम कर रही है। इसको और भी बेहतर बनाना है तो आप इसको यहाँ पे थ्री कर दीजिए, दोनों को एक बराबर सेट कर दीजिए, थ्री पॉइंट थ्री। अब मैं इसको प्रीव्यू करूंगा।
मैं एक भूत हूँ जो 200 साल पहले मर चुका हूँ।
पॉइंट थ्री पे मेरा ये जो आवाज़ है वो काफ़ी सही आ रही है, इसको मैं यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा। अब मैं इसको प्ले करूंगा।
मैं एक भूत हूँ जो 200 साल पहले मर चुका हूँ।
तो इस तरीके से दो आवाज़ को रिपीट करना जो होता है, गूंजने वाली दोनों आवाज़ आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इसको लाउड करना चाहते हैं थोड़ा तो इसको यहाँ पे दोबारा से मैं यहाँ पे लाउड कर देता हूँ। आवाज़ की जो कैपेसिटी है बोलने की वो थोड़ी सी हमें सुनाई जो देने में वो थोड़ी सी फास्ट हो जाएगी, यानी बड़ी हो जाएगी।
मैं एक भूत हूँ।
देखा इसका जो साउंड है वो अब यहाँ पे काफ़ी तेज़ हो चुका है।
मैं एक भूत हूँ जो 200 साल पहले मर चुका हूँ। तो किसी भी चीज़ को अगर आपको लाउड करना है, उसकी आवाज़ को औरों से थोड़ा सा तेज़ गुजाना है, तो यहाँ पे इस गेन को थोड़ा सा आप बढ़ा सकते हैं। इसी तरीके से अब मेरी जो चुड़ैल वाला ऑप्शन है, इसको भी मैं यहीं पे इसी तरीके से इस्तेमाल करूँगा। इसी पिच को यहाँ पे यहाँ पे ये जो इको है इसको मैं इसमें भी अप्लाई कर देता हूँ यहाँ पे, और इसका भी यहाँ पे जो लाउड है साउंड इसको मैं कर देता हूँ, थोड़ा सा और बढ़ा देता हूँ 15 था कि और ये थोड़ा सा तेज बोले।
मैं एक चुड़ैल हूँ और मैं तुमको यहाँ पे खाने आई हूँ।
तो इको में जाके इनके जो डिले है इसको अगर आप और कम कर देंगे, मैं यहाँ पे इसको 2 कर देता हूँ, आवाज़ बोलने का है दूसरी वाली का, वो थोड़ा सा इनके बीच का गैप कम हो जाएगा।
मैं एक चुड़ैल हूँ और मैं तुमको यहाँ पे खाने आई हूँ।
इस तरीके से आपने देखा किस तरीके से हम यहाँ पे अलग-अलग तरीके की आवाज़ को सेट कर सकते हैं। अब मैं इसको पूरे को प्ले करूंगा यहाँ पे।
ए, कौन है वहाँ पे? कौन हो तुम दोनों और यहाँ पे क्या कर रहे हो?
मैं एक भूत हूँ जो 200 साल पहले मर चुका हूँ।
मैं एक चुड़ैल हूँ और मैं तुमको यहाँ पे खाने आई हूँ।
अगर चुड़ैल की आवाज़ को थोड़ा सा आप पतला करना चाहते हैं तो आप पिच में जाना है आपको यहाँ पे, और इसकी आवाज़ को यहाँ पे 20 ऑलरेडी है तो मैं यहाँ पे प्रीव्यू करके देख लेता हूँ।
मैं एक चुड़ैल हूँ और मैं तुमको यहाँ पे खाने।
तो आपने देखा आवाज़ कितनी बेहतरीन यहाँ पे हो चुकी है। और भी पतला करना चाहते हैं तो पिच को और भी यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। इस तरीके से अपने जो ऑडियो है उसमें आप एक फील ला सकते हैं अलग-अलग वॉइस को चेंज करके। तो चलिए फटाफट सबसे पहले मैं इनको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ सभी ट्रैक्स को। अब जितने भी हमारे इफेक्ट्स हैं सभी को यहाँ पे एक तरफ से जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है केवल उनको देखेंगे, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है उनको थोड़ा बहुत यहाँ पे छोड़ देंगे। अब सभी इफेक्ट्स को एक तरफ से यहाँ पे देखने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे कोई वॉइस रिकॉर्ड कर लेते हैं थोड़ी सी। तो रिकॉर्डिंग पे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। हम हैं बिग बॉस के बासी, ना छोड़े कमी जरा सी। तो ये मेरा सॉन्ग था, मुझे पता है सबसे बेकार गाया है मैंने। एक बार मैं इसको प्ले करके देख लेता हूँ। हम हैं बिग बॉस के बासी, ना छोड़े कमी जरा सी। तो रिकॉर्डिंग के लिए हमें कुछ चाहिए तो हम कुछ भी यहाँ पे ले सकते हैं। फिलहाल मैं इसको यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ और इधर से थोड़ा सा मैनेज कर लेता हूँ। अब मैं सारी चीज़ें यहाँ पे अप्लाई करूँगा एक एक करके, और यहाँ पे हम देखेंगे कौन सी चीज़ यहाँ पे क्या काम करती है। सबसे पहले मैं इसको सेलेक्ट करूंगा, इफेक्ट में जाऊंगा। सबसे पहला ऑप्शन वॉल्यूम एंड कंप्रेशन, जितने भी हमारे यहाँ पे जो ग्राफ है इसको कम ज़्यादा करने का जो काम है वो हमारा आता है इसमें वॉल्यूम एंड कंप्रेशन में। एम्पलीफाई पे क्लिक करेंगे, एम्पलीफाई में जितना आपको यहाँ पे ग्राफ को ऊपर बढ़ाना है ऊपर की साइड में, तब हम यहाँ पे एम्पलीफाई का इस्तेमाल करते हैं। जो हमारे लोअर माइक हैं बहुत ही कम यहाँ पे इसको रिकॉर्ड करते हैं, उसमें इस ग्राफ को बढ़ाने के लिए हम यूज़ करते हैं। और ये जो ग्राफ है वो 0.5 से हमारा 1 के बीच होना चाहिए।
तो अगर मैं यहाँ पे इसको कंप्रेस करके थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगा तो आप देखेंगे ये मेरा ग्राफ को बहुत ही ज़्यादा इस तरीके से बढ़ा देगा। तो मैं इसको यहाँ पे कंट्रोल जेड कर सकता हूँ यहाँ पे और इसको यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे खोल लेता हूँ। तो ये जो ग्राफ है ये मेरा इस तरीके से जितना आपको ऊपर की साइड बढ़ाना है तो इसको हम एम्पलीफाई से तेज कर सकते हैं एक तरीके से और इस ग्राफ को बढ़ा सकते हैं। ऑटो डकिंग मैं दोबारा आपको नहीं बताऊंगा। बैकग्राउंड में अगर हमें म्यूजिक यूज़ करना है और हम चाहते हैं कि जहाँ जहाँ हम बोल रहे हैं वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे म्यूज़िक कम हो जाए, उसके लिए हम यहाँ पे डकिंग का इस्तेमाल करते हैं। स्टार्टिंग में ही मैं इसका पूरा डिटेल में समझा चुका हूँ। कंप्रेसर जो है, जितनी भी हमारी वॉइस है अगर ज़्यादा है तो उसको कम कर देगा, कम है तो ज़्यादा कर देगा, मतलब बीच में लिमिट में लेके आ जाएगा। यहाँ पे इसके जो ऑप्शन है वो बाय डिफ़ॉल्ट आपको रखने हैं। इसको आप अप्लाई करेंगे तो इस तरीके से उसको कंप्रेस करके बिल्कुल इसके मिडल में ला के वो रख देगा। लिमिटर मैं आपको बता ही चुका हूँ। अगर आपको यहाँ पे जितने भी हमारे ग्राफ ये नुकीले जो हैं इनको अगर एक लेवल में लेके आना है तब हम यहाँ पे लिमिटर का इस्तेमाल करते हैं। और हर एक वॉइस जो आप लास्ट में जब यहाँ से एक्सपोर्ट करेंगे तो एक हार्ड लिमिट उसको देना ज़रूरी है ताकि हमारे ये सारे के सारे एजेस इक्वल हो जाएं, हमारे कानों में ना चुभें। तो उसके लिए मैं यहाँ पे इसको अप्लाई करूँगा तो आप देखेंगे किस तरीके से मेरा ये एकदम इसने इनको इक्वल कर दिया और इसको पॉइंट ज़ीरो से वन के बीच में ये लेके आ गया। तो हार्ड लिमिट हमेशा आपको देनी है इसमें। लाउडनेस नॉर्मलाइजेशन, इसके लिए मैं सबसे पहले थोड़ा सा मैं इसको बहुत ज़्यादा एम्पलीफाई कर देता हूँ ताकि आपको यहाँ अच्छी तरीके से दिखाई दे। इसको मैं यहाँ पे इस तरीके से 18 करूँगा और यहाँ से इसको अप्लाई करूँगा तो आप देखेंगे ये एजेस बहुत ज़्यादा लाउड हो चुके हैं, ऊपर यहाँ पे कटने लगे हैं। तो इसको अगर हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा लाउड हो जाता है तब ये लाउडनेस नॉर्मलाइजेशन का यहाँ पे यूज़ करेंगे, उससे ये हमारा बहुत कम हो जाएगा। जब बहुत ज़्यादा यहाँ पे लाउडनेस होती है तभी इसका इस्तेमाल करें। अगर आप कम में करेंगे तो ये बिल्कुल पतला हो जाएगा और आपकी आवाज़ यहाँ पे सुनाई नहीं देगा। तो इसको मैं दोबारा से कंट्रोल जेड कर देता हूँ फिलहाल। अगर आपको नॉर्मली यहाँ पे काम करना है तो हमेशा नॉर्मलाइजेशन पे काम करें, इससे हमारा जो ग्राफ है वो बिल्कुल नॉर्मली काम करेगा और नॉर्मल कर देगा सारी चीज़ों को इस तरीके से। और उसके बाद में आप यहाँ पे इसमें एक हार्ड लिमिट दे सकते हैं। तो जहाँ पे भी आपको ज़रूरत पड़ती है वहाँ पे ही इसका इस्तेमाल करें। आपका माइक अगर अच्छा है तो उसमें आपको ये अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। जब माइक बहुत ही बेकार टाइप का होता है तब हम इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हाँ हार्ड लिमिट तो आपको हर एक में देना ही है। फेड का क्या काम करता है? फेड इन और फेड आउट, यहाँ पे सिर्फ दो चीज़ों को समझ लीजिए, ये सारी चीज़ें इसी से बनी हुई हैं। फेड इन पे अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो सबसे पहले ये चीज़ सेलेक्ट होनी चाहिए यहाँ पे, और यहाँ पे मुझे जाना है फेडिंग में, और फेड इन पे मैं क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे इधर का जो एरिया है वो मेरा यहाँ पे कम होगा, यानी कि जो मेरी आवाज़ होगी वो बिल्कुल धीमे से शुरू होगी और वो धीरे-धीरे करके बढ़ेगी। यहाँ पे मैं प्ले करके दिखा देता हूँ। हम हैं बिग बॉस के बासी, ना छोड़े कमी जरा सी। तो कहीं पे भी अगर आपको ज़रूरत पड़ती है जहाँ पे आपको आवाज़ को बहुत धीमे से शुरू करना है और धीरे-धीरे करके बढ़ाना है तो इस फेड इन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरीके से हमारा दूसरा है फेड आउट।
इसमें क्या होगा, ये हमारा क्या काम करेगा, जो हमारा दूसरी साइड का जो है इधर का कम कर देगा और इधर की साइड का बढ़ा देगा। अब मैं इसको यहाँ पे प्ले करूंगा। हम हैं बिग बॉस के बासी, ना छोड़े कमी जरा सी। तो जहाँ पे भी आपको वॉइस को बिल्कुल धीमे करके नीचे ले जाना है, उस केस में हम यहाँ फेड इन और फेड आउट का इस्तेमाल करेंगे। इसको मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ दोबारा से। हमारे ये जो ऑप्शन है ये इन्हीं से बने हुए हैं, एडजस्ट फेड क्लिप्स और स्टूडियो फेड आउट। तो इनको हम यहाँ पे इतना ये डिटेल में नहीं समझेंगे, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें उनको हम जान लेते हैं। चेंज पिच मैं कई बार आपको बता चुका हूँ, आपको समझ में आ गया होगा। ज़ीरो पे हम रखेंगे, बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। इधर की साइड लेके जाएंगे तो ये पतला हो जाएगा और इधर की साइड ये जाएगा प्लस की जो वैल्यू है उसको बढ़ाने से, और इधर की साइड ले जाएंगे तो हमारी आवाज़ मोटी होती चली जाएगी और ये जाएगी हमारी माइनस की वैल्यू बढ़ाने से। तो इसको मैं यहाँ पे अप्लाई नहीं कर रहा हूँ फिलहाल। इसके बाद में मैं यहाँ पे आ जाता हूँ चेंज स्पीड। अगर मैं इसको अप्लाई करूँगा तो मेरी स्पीड इसमें फास्ट हो जाएगी।
हम हैं बिग बॉस के बासी, ना छोड़े कमी जरा सी।
और उसके साथ मेरी आवाज़ भी जो है वो इसमें पतली हो जाएगी, यानी कि उसकी जो आवाज़ है वो यहाँ पे फास्ट होने के साथ यहाँ पे चेंज हो रही है। इसको मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ। अगर आपको इसको स्लो करना है अपनी आवाज़ को तो दोबारा से आप इसमें जाइए और इसको माइनस में कर दीजिए। इस तरीके से इसकी आपकी जो आवाज़ है वो बहुत स्लो हो जाएगी। और अब मैं इसको प्ले करूँगा तो इसमें जो स्लो होने के साथ उसमें जो आवाज़ का जो इफेक्ट है वो भी पैदा होगा और आपकी आवाज़ इसमें स्लो हो जाएगी।
हम हैं बिग बॉस के बासी, ना छोड़े कमी जरा सी।
तो जहाँ पे भी आपको आवाज़ में भी इफेक्ट डालना है उसको फास्ट या स्लो करने के साथ में, वहाँ पे हम यहाँ पे यूज़ करते हैं स्पीड का। और अगर हम चाहते हैं कि सिर्फ हमारी आवाज़ जो है वो फास्ट या स्लो हो, उसमें कोई इफेक्ट ना आए, तब हम यहाँ पे यूज़ करेंगे टेम्पो का। इसमें मैं अगर इसको आगे की तरफ बढ़ाऊंगा तो आप देखेंगे मेरी जो आवाज़ है वो तेज़ तो हो जाएगी लेकिन उस पर कोई इफेक्ट नहीं आएगा। अब आप देखेंगे यहाँ पे हम हैं बिग बॉस के बासी, ना छोड़ें कमी जरा सी। तो इसमें जो आवाज़ है वो मेरी तेज़ मतलब फास्ट तो हो गई है लेकिन उस पर जो इफेक्ट है वो इस पे नहीं आया है पतला होने वाला। जो मेरा नॉर्मल आवाज़ है वही इफेक्ट यहाँ पे रहेगा। इसी तरीके से अगर मैं इसको स्लो करना चाहता हूँ तो स्लो भी कर सकता हूँ और मेरी आवाज़ जो है वो यहाँ पे उसी अवस्था में रहेगी, बस वो स्लो हो जाएगी। हम हैं बिग बॉस के बासी, ना छोड़े कमी जरा सी। तो इस तरीके से अगर आपको आवाज़ में इफेक्ट नहीं दिखाना है फास्ट और स्लो का, तो आप यहाँ पे टेम्पो का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इन तीनों को आप यहाँ पे जहाँ पे भी आपको चाहिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आ, ये दोनों इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। रिवर्स का मैं आपको बता देता हूँ। रिवर्स पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, जो भी आपने यहाँ पे आवाज़ रिकॉर्ड की है वो उल्टी हो जाएगी और आपको अब मैं इस पे ले करूँगा समझ में नहीं आएगा कि ये क्या बोल रहा है। तो कभी भी अगर आप एलियन वगैरह या कुछ भी बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे इसके बाद को इस तरीके से कर सकते हैं।
तो बिग बॉस का जितना भी था वो सारा सॉन्ग उल्टा हो चुका है। इसको मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ यहाँ पे। नेक्स्ट इफेक्ट पे चलते हैं आगे, इक्वलाइजेशन और फिल्टर्स। बास और ट्रेबल ये दोनों के दोनों यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले आपका यहाँ पे ये सेलेक्ट होना चाहिए, इसको मैं ज़ीरो कर देता हूँ यहाँ पे। बास जो है, अगर आप अपने उसमें थोड़ा सा जो एक बेस होता है, जो हम म्यूजिक सिस्टम में जो बेस होता है उसको अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो आप इसको यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। इसको फुल करके मैं आपको एक बार अप्लाई करके दिखा देता हूँ।
हम हैं बिग बॉस के बासी, ना छोड़े कमी जरा।
म्यूजिक सिस्टम की जो डिब्बे में एक गूंज होती है ना, उसको हम कहते हैं बास, तो उसको हम यहाँ पे एक तरीके से बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे ट्रेबल क्या काम करेगा इसको भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ।
हम हैं बिग बॉस के बासी, ना छोड़े कमी जरा।
हल्का सा उसमें जो साउंड है उसको एक तरीके से पतला करने की कोशिश करेगा ट्रबल। बेस और ट्रबल की मदद से भी आप, जैसे कि मैन है या वुमेन है, बेस और इसके ट्रबल को चेंज करके उसकी आवाज़ में थोड़ा सा आप यहाँ पे चेंजमेंट ला सकते हैं। बेस ट्रबल को मैं यहाँ पे बंद कर देता हूँ, दोबारा से इक्वलाइजेशन पे जाता हूँ। यहाँ पे सारी जो फिल्टर्स हैं वो एक तरीके से यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। फ़िलहाल मैं Graphics को बता चुका हूँ मैं ऑलरेडी। यहाँ पे आपको बहुत सारे प्रीसेट मिल जाते हैं, इनमें से जो भी प्रीसेट आपको अच्छा लगता है आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि बास बूस्ट हो गया, इसको मैं प्ले करूँगा।
हम हैं बिग बॉस के बासी।
इसी तरीके से और भी यहाँ पे प्रीसेट्स हैं वो आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं।
हम हैं बिग बॉस के बासी।
किसी और आवाज़ के लिए यहाँ पे नहीं है, मैन या वुमेन की आवाज़ को अगर आपको अच्छा करना है तो इस तरीके से आप इसको यहाँ पे अच्छा कर सकते हैं। इक्वलाइजेशन को अलग-अलग मोड में डाल के चेक कर सकते हैं।
हम हैं बिग बॉस के बासी।
जो थोड़ी सी एक झनकार टाइप की जो होती है वो आप इधर की साइड ऊपर करेंगे तो वो झनकार टाइप यहाँ पे बनेगी।
हम हैं बिग बॉस के बासी।
और इसको नीचे करेंगे तो वो झनकार ख़त्म हो जाएगी। इसको मैं यहाँ से बंद कर देता हूँ इक्वलाइजेशन को। ये हमारा सिर्फ यहाँ बैकग्राउंड नॉइज़ जो होता है उसको रिमूव करने के लिए होता है, और बैकग्राउंड में जो भी आपका यहाँ पे नॉइज़ रिडक्शन है इसकी मदद से हम यहाँ पे डायरेक्टली पहले अगर आप इसको प्रिंट करना चाहते हैं प्रिंट कर सकते हैं, या फिर नॉइज़ रिडक्शन को अगर आप यहाँ पे फुल कर देंगे यहाँ पे तो उतना ही यहाँ पे ये ज़्यादा इफेक्टिव यहाँ पे काम करेगा, लेकिन उसके साथ में ये जो आपकी मेन वॉइस है उस पर भी इफेक्ट डालेगा। तो सबसे अच्छा तरीका मैं आपको बता चुका हूँ, अगर आपको किसी चीज़ को रिमूव करना है तो यहाँ पे जाएंगे, ये भी एक बहुत अच्छा तरीका है। जनरेट में जाके आपको साइलेंस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आप उसको यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं। कंट्रोल जेड कर देता हूँ मैं यहाँ पे। तो जो भी आपको नॉइज़ रिडक्शन में अगर आप अच्छे तरीके से नॉइज़ को हटा सकते हैं तो इससे कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली रिमूव कर सकते हैं। केवल डायलॉग्स को आप काट काट के यूज़ करेंगे तो आपका ज़्यादा अच्छा रहेगा। बैकग्राउंड में जो इसमें वॉइस आ रही है वो यूज़ ही नहीं हो पाएगी। इसमें ये तीनों चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। डिले जो होता है वो हमारा होता है आवाज़ को अगर हमें यहाँ पे डिले कराना है, दूसरी आवाज़ इसमें पैदा करनी है तो उसको हम यहाँ पे यूज़ करते हैं डिले की मदद से। पहले मैं यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पे दोबारा से इसको अप्लाई करके दिखा देता हूँ आपको एक बार। प्रीव्यू मैं यहाँ पे कर देता हूँ।
हम हैं बिग बॉस के पास।
तो ये जो डिले है इसमें आपको आप कुछ ऑप्शन दे रखे हैं। जो डीबी, जहाँ पे भी डीबी आता है वहाँ पे इसकी लाउडनेस से होता है, यानी कि इसकी जो लाउडनेस है आप बढ़ाना चाहते हैं या घटाना चाहते हैं, जो हमें सुनने में यहाँ पे महसूस हो रही है। अगर मैं इसको यहाँ पे ज़ीरो करूँगा यहाँ पे तो ये ज़्यादा होगी, क्योंकि ये माइनस में थी वैल्यू। अगर मैं इसको यहाँ पे ज़ीरो करूँगा तो ये वैल्यू ज़्यादा होगी और इसकी लाउडनेस बढ़ जाएगी।
हम हैं
तो पीछे जो मेरी दूसरी आवाज़ जो रिपीट हो रही है उसके लिए यहाँ पे है, तो इसको मैं यहाँ पे माइनस सिक्स कर देता हूँ। और दूसरी जो आवाज़ हो रही है उनके बीच में जो गैप है वो है पॉइंट थ्री सेकेंड का। अगर मैं इनके बीच में डिले का जो गैप है उसको कम कर दूंगा तो वो मेरी जो दूसरी आवाज़ है वो इतने सेकंड बाद यहाँ पे इसमें सुनाई देगी।
हम हैं बिग बॉस के बासी।
देखा उनके बीच में डिले कितना कम हो गया। अगर मैं ये जो डिले है, जो टाइम है उनके बीच का बढ़ा दूंगा, अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ नाइन, तो आप देखेंगे वो काफ़ी देर बाद दूसरी आवाज़ गूंजेगी।
हम हैं बिग बॉस के बासी, बॉस के बासी
ना। तो इस तरीके से आप डिले जो है यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये जो डिले वाला ऑप्शन है यही हमारा इको में भी यूज होता है। दोनों जो ऑप्शन है सेम ऑप्शन आपको इको में मिलेंगे। इको में मैंने अभी आपको यहाँ पे करके दिखाया दोनों को, दोनों के बीच का जो गैप है वो कितनी देर बाद यहाँ पे बजेगा, और डिले फैक्टर मुझे बताता है कि उसकी लाउडनेस कितनी रहेगी, कितनी तेज वो मुझे सुनाई देगा। ये सेम ही ऑप्शन है दोनों जैसे वहाँ पे थे। और यही ऑप्शन में हमारा जो लास्ट वाला है ये भी हमारा यही काम करता है। इसमें हमारे पास में बहुत सारे प्रीसेट मिल जाते हैं, इन सभी प्रीसेट को आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो मेरा ये वाला प्रीसेट रहता है। इसमें डिले टाइम आप देख सकते हैं दस यहाँ पे दे रखा है। अगर मैं इसको प्रीव्यू करूँगा,
हम हैं बिग बॉस के बासी, ना छोड़े कमी जरा।
तो यहाँ पे जो गूंजने का इनका अलग-अलग तीनों में अलग-अलग एक, एक क्राइटेरिया है गूंजने का, जहाँ पे भी आपका सेट होता है आप अपना हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। डिले में आपको यहाँ पे करना है तो इसकी मदद से आप यहाँ पे इसको डिले या आगे कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको यहाँ पे बंद कर देता हूँ।
यही हमारे सारे ऑप्शंस हैं जो आपको काम आने वाले हैं। डिस्टॉर्शन, डिस्टॉर्शन भी एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। डिस्टॉर्शन में क्या है, इसमें आपको बहुत सारे प्रीसेट मिल जाते हैं, जैसे कि आपको मोबाइल पे बात करना है या फिर वॉकी टॉकी पे किस तरीके की आवाज़ आएगी, वो इसमें ऑलरेडी यहाँ पे दे रखे हैं। इनकी मदद से हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। जैसे वॉकी टॉकी मैं दिखा देता हूँ आपको,
हम हैं बिग बॉस के बासी।
इस तरीके से ये वॉकी टॉकी ऑप्शन है। इसी के अलावा इसमें और भी अलग-अलग तरह के आपको मिल जाएंगे।
हम हैं बिग बॉस के बाद।
जो भी आपको सही लगता है आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे इनको अपनी वीडियो में लगा सकते हैं। ये जो वीडियो है वो बहुत ही लंबी जा रही है और मुझे अभी यहाँ पे दो सॉफ्टवेयर भी आपको बताने हैं। तो चलिए हम इसको ट्रैक को यहाँ से बंद कर देते हैं। दूसरा जो हमारा सॉफ्टवेयर है उसके बारे में मुझे कुछ ज़्यादा खास आपको नहीं बताना है, लेकिन बस उसकी इंस्टॉलेशन जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरे सॉफ्टवेयर का नाम है clownfish. ये हमारा एक voice changer है। इसमें हम आवाज़ को रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं, सिर्फ अपनी वॉइस को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अब इसको Audacity के साथ में कैसे इस्तेमाल करेंगे, आइए चलिए इसको देख लेते हैं। सबसे पहले मैं इसको यहाँ पे डाउनलोड कर लूंगा। डाउनलोड पे जाना है, जो भी वर्जन आपको सूटेबल लगता है आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं 34 बिट का यहाँ पे इस्तेमाल करूंगा। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा मेरी रिकॉर्डिंग यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी और बहुत ही छोटा सा सॉफ्टवेयर है, कुछ ही सेकंड में आपका ये यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको उसकी लोकेशन पे जाना है। इंस्टॉल करना तो बहुत ही ईजी है, सिंपली मैं यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर देता हूँ। यहाँ पे मुझसे कुछ लिखने के लिए मांगेगा तो मैं यहाँ पे सिंपली वाई लिख दूंगा और एंटर कर दूंगा। नेक्स्ट पे करके इसको मैं यहाँ पे फिनिश कर दूंगा। अब आ चुके हैं हम अपने डेस्कटॉप पे। यहाँ पे आप देखेंगे मेरा clownfish का जो आइकन है वो बन के आ चुका है। तो जैसे ही आप इसको इंस्टॉल करेंगे यहाँ पे मेरा एक आइकन बन के आ जाएगा। इसको आपका जो ओपन करने का तरीका है वो बिल्कुल अलग है। इसको डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ भी ओपन नहीं होगा, बस इस तरह का यहाँ पे मेन्यू आ जाएगा। और एक चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है, नीचे की तरफ आपको ये जो आइकन है यहाँ पे ये बना हुआ आ जाएगा। तो सबसे पहले तो अगर आपको ये ओपन करना है तो यहाँ पे जाना है, इस पे डबल क्लिक करके इस तरह का मेन्यू आएगा और सेट voice changer पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तब आपका ये यहाँ पे ओपन होगा। इसका जो यहाँ पे सेटिंग्स हैं यही आपकी यहाँ पे थोड़ी सी ट्रिकी हैं जो आपको यहाँ पे समझनी है। नीचे की तरफ आप क्लिक करेंगे, ये जो आइकन है अभी आपको यहाँ पे ये बिल्कुल वाइट ब्लैक एंड वाइट दिखाई दे रहा है। जब आप इस पे डबल क्लिक करेंगे तब हमारा ये यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा और आप देख सकते हैं अब मेरी जो आवाज है वो यहाँ पे डबल डबल आ रही है। तो जब आपकी आवाज यहाँ पे डबल डबल आने लगेगी तब आप समझ लीजिए ये आपका एक्टिवेट हो चुका है। और कोई भी चीज अगर आप इसमें यहाँ पे बोलेंगे वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपकी वॉइस को लाइव चेंज करेगा। ये कभी भी आपके रिकॉर्ड किए हुए ऑडियो को चेंज नहीं करता है। अगर मुझे इसमें फीमेल की वॉइस अपनी चेंज करनी है तो इस पे मैं क्लिक करूंगा।
हेलो हेलो, आप देख सकते हैं किस तरीके से मेरी जो आवाज है यहाँ पे फीमेल की आवाज हो गई। इसी तरीके से बेबी पिच है यहाँ पे।
हेलो, अब मेरी जो आवाज है वो बेबी पिच हो गई। यहाँ पे ऑन कर दूंगा और जो भी चीज मैं यहाँ पे अब रिकॉर्ड हेलो हेलो, क्या आपको मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है? अब मैं इसको यहाँ पे प्ले करके देखूंगा।
पहले मैं इसको साइलेंट कर देता हूँ।
हेलो हेलो, क्या आपको मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है?
अगर आपको मेल की आवाज़ चाहिए तो आप यहाँ से मेल की आवाज़ भी सेलेक्ट कर सकते हैं।
तो मेल को आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए और दूसरा ट्रैक मैं यहाँ पे ले लेता हूँ इस बार और इसको सेलेक्ट करूंगा, यहाँ से अपनी मेल की आवाज़ को बोलूँगा। हेलो, क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है?
यहाँ से मैं इसको साइलेंट कर लेता हूँ। ध्यान रहे, साइलेंट करने पे माइक की आवाज़ ख़त्म हो जाती है, तो कभी भी साइलेंट करके इसको रिकॉर्ड ना करें, नहीं तो आपका कुछ भी यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं होगा। अब मैं इसको प्ले करके देखूंगा यहाँ पे।
हेलो, क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है?
तो इस तरीके से किसी भी कैरेक्टर पे क्लिक करके उसको एक्टिवेट कर सकते हैं और अपनी वीडियो में उस आवाज़ को आप
इस्तेमाल कर सकते हैं। इस आवाज़ को अगर आपको यहाँ पे बिल्कुल खत्म करना है सारे इफेक्ट को, तो क्लियर इफेक्ट यहाँ से कर
सकते हैं और साइलेंट करना है अपनी आवाज़ को तो इस आइकन पे क्लिक करके उसको साइलेंट कर सकते हैं। अगर मुझे ये सॉफ्टवेयर बिल्कुल बंद करना है, इसकी सारी की सारी आवाज़ों को इसमें बंद करना है,
तो उसके लिए मेरे को यहाँ पे एक ऑप्शन दे रखा है इधर की साइड, ये जो छोटा सा आइकन है, इससे ये मेरा बंद होगा। इस पे जब मैं डबल क्लिक करूंगा
तो ये मेरा आप देख सकते हैं अभी ये मेरा ब्लैक एंड वाइट हो चुका है। तो जब आपको ऑन करना हो, जब तक आप इसको ऑन नहीं करेंगे तब तक ये काम यहाँ पे नहीं। जब मैं इसको यहाँ पे डबल क्लिक करूंगा तब ये मेरा ऑन होगा
और अब मेरी जो आवाज़ है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं चेंज हो चुकी। दोबारा बंद करना है इसको तो डबल
क्लिक करके आप इसको बंद करेंगे तभी ये आपका यहाँ से बंद होगा और तब आप यहाँ से इसको बंद कर सकते हैं। कभी-कभी आपका ये काम करना बंद कर देता है तो सबसे पहले आपको जाके सेटिंग चेक करनी है। सेटिंग इंटीग्रेशन में यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके जो ऑडियो आपको वहाँ पे Audacity में आ रहे थे उसी तरीके का यहाँ पे माइक्रोफोन जितने भी हैं आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड हैं एप्लीकेशन के, वो सब यहाँ पे आ जाएंगे। आप जिस भी माइक्रोफोन से यहाँ पे आवाज़ को रिकॉर्ड कर रहे हैं वो यहाँ पे आपका इंस्टॉल होना चाहिए और उसके सामने यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रिमूव लिखा हुआ आएगा। जिनमें ये इंस्टॉल लिखा आ रहा है ये मेरे यहाँ पे इंस्टॉल्ड नहीं है। अगर आपको लगता है कि कोई दूसरा आपका इसमें माइक इंस्टॉल्ड है तो सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक कर लीजिए और उसको यहाँ पे एक्टिवेट कर लीजिए, तभी वो यहाँ पे काम करेगा। तो बस इसका जो सेटिंग्स है वो यहाँ पे है। बाकी इसमें जो भी चीज़ है वो आप यहाँ पे लाइव अपनी आवाज़ को चेंज करके रिकॉर्ड कर सकते हैं। आप गेमिंग कर रहे हैं तो अपनी आवाज़ को गेम में चेंज करके यूज़ कर सकते हैं, या किसी से लाइव बात कर रहे हैं तो भी अपनी आवाज़ को यहाँ पे अलग-अलग तरीके से चेंज कर सकते हैं। कहने का मतलब आप अपनी आवाज़ को चेंज करके लाइव यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, किसी बने बनाए साउंड को यहाँ पे आप उसमें चेंज नहीं कर पाएंगे। कभी-कभी आपका ये Clownfish काम करना बंद कर देता है, उस केस में आपको दोबारा से यहाँ पे इसको इंस्टॉल करना है, तभी ये आपका यहाँ पे काम करेगा। अब हमारा लास्ट सॉफ्टवेयर इसमें बचता है, उसको भी छोटा सा इंट्रोडक्शन मैं आपको दे देता हूँ। ये सॉफ्टवेयर है हमारा एडोब Audition.
एडोब Audition बहुत ही बड़ा सॉफ्टवेयर है। Audacity से इसमें बहुत ही ज़्यादा फीचर्स हैं, लेकिन cartoon की Voice रिकॉर्ड करने के लिए बहुत कम इस्तेमाल होता है। Cartoon की Voice रिकॉर्ड करने के लिए हमारा Audacity सबसे महाराजा सॉफ्टवेयर है और सबसे ज़्यादा इसमें ये फीचर्स दे रखे हैं। Audacity का इस्तेमाल मोस्टली डबिंग के लिए होता है, जब हम वीएफएक्स मूवीज़ बनाते हैं या फिर बड़ी-बड़ी Animation मूवीज़ बनाते हैं, तब हम यहाँ पे इसको डबिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। Audacity के सारे के सारे ऑप्शन आपको इसमें मिल जाएंगे। और चलिए मैं थोड़ा सा आपको इसका हल्का सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। डिटेल्ड वीडियो भी मैं इसकी बनाऊंगा, लेकिन वो बनाऊंगा इसमें वीएफएक्स की सीरीज में या फिर जब एडवांस लेवल पे हम सीखेंगे। यहाँ पे नीचे की तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको इसमें सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जो हमारे Audacity में थे। ये रेड वाला जो बटन है ये हमारा रिकॉर्डिंग का बटन है, बाकी सारे बटन उसी तरीके से यहाँ पे काम करते हैं। जैसे ही मैं इसको यहाँ पे रिकॉर्ड पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे एक नई फाइल जनरेट करेगा और मैं इसको ओके करके एक नई फाइल यहाँ पे बना दूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं अब मेरी जो आवाज़ है वो यहाँ पे रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो गई है और ये पूरी मेरी एक फाइल में यहाँ पे रिकॉर्ड हो रही है। इसको मैं दोबारा से उसी तरीके से स्पेस बटन दबा के यहाँ पे इसको रोक सकता हूँ और होम का बटन दबा के उसी तरीके से बिल्कुल टॉप पे जा सकता हूँ जैसे Audacity में जाते हैं। इसमें अगर बीच का गैप आपको हटाना है तो बिल्कुल सेम प्रोसेस वही है, डिलीट का बटन दबाना है सेलेक्ट करके Audacity की तरह, और इस तरीके से हम इसको मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐसे बने बनाए प्रीसेट्स मिल जाते हैं जो आपकी आवाज़ को यहाँ पे चेंज कर देंगे, जैसे कि एएम रेडियो है, इसको मैं क्लिक करूंगा और अप्लाई करूंगा। अप्लाई मैं इसको नहीं कर रहा हूँ, मैं डायरेक्टली आपको यहाँ पे प्ले करके दिखा देता हूँ।
करके एक नई फाइल यहाँ पे बना यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी जो आवाज़ है
वो रेडियो के आवाज़ के आकार की आप मेरी हो चुकी है। यहाँ पे अगर मुझे यहाँ पे कोई दूसरा यूज़ करना है, जैसे कि मुझे यहाँ पे रेडियो अनाउंसर यूज़ करना है या फिर टेलीफोन की आवाज़ मुझे यहाँ पे इस्तेमाल करनी है, तो टेलीफोन की आवाज़ मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर सकता हूँ।
वो यहाँ पे रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो गई है और ये पूरी मेरी एक फाइल में यहाँ पे रिकॉर्ड हो रही है।
तो टेलीफोन की आवाज़ मेरे को यहाँ पे मिल जाएगी। इसी तरीके से इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं अलग-अलग टाइप के। उसी की तरह यहाँ पे भी बहुत सारे इफेक्ट हैं और सेम बिल्कुल वही तरीके से यहाँ पे काम करते हैं जैसे उसमें काम करते हैं, लेकिन इसमें थोड़े से ऑप्शन आपको ज़्यादा मिल जाते हैं। काम सारे वो यही करेगा। टाइम एंड पिच आप देख सकते हैं, पिच शिफ्टर भी आपको उसी तरीके से यहाँ पे मिल जाएगा, जैसे उसमें पिच को हम शिफ्ट करते हैं उसी तरीके से यहाँ पे भी कर सकते हैं। और काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इसमें बहुत डिटेल्ड में मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल आप इस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल ना करें, Audacity का ही इस्तेमाल करें। Audacity सबसे बेस्ट है आपके लिए रिकॉर्डिंग के लिए। और आज की जो हमारी वीडियो थी वो अब काफ़ी लंबी हो चुकी है, तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए आज हम इसको यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए good bye.
If you like this video, please like, share, and subscribe.